नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस कंप्लीट क्लास में हम बात करने वाले हैं Programming with Vb.Net की। Programming with VB.Net आपको मिलता है PGDCA फर्स्ट सेमेस्टर और BCA के अंतर्गत ये कोर्स देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम बात क्या करने वाले हैं, जो मैंने आपको आईएमपी क्वेश्चन दिया था थोड़े दिन पहले, मैंने आईएमपी वीडियो बनाया था, उस वीडियो को आपने ज़रूर देख लिया होगा। टेलीग्राम पर भी मैंने शेयर किया था, उसमें आपने देख लिया होगा तो अच्छी बात है, नहीं देखे तो अभी मैं जो कंप्लीट रिविज़न कराने वाला हूँ उसके पहले आप इस वीडियो को देख लेना। तो उसमें आपको जो क्वेश्चन दिए गए हैं उन क्वेश्चन को मैं यहाँ पे हल कराने वाला हूँ। साथ ही साथ उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और है जो मेरे हिसाब से मैं आपको बता दूंगा, इनके अंतर्गत आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए, आपके एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाले हैं। कुछ ऑप्शन ऐसे होते हैं जैसे मान लो आपको पाँच यूनिट है, पाँच यूनिट में दस क्वेश्चन आते हैं, तो दस में से दस नहीं करना होता, पाँच करना होता, तो अथवा में जो भी आएंगे तो वो पाँच पाँच आपको करना होगा। तो सिंपल सी बात है, दस में से कोई एक दो क्वेश्चन बाहर से भी आ गया तो सिंपल है, आप पाँच क्वेश्चन ही करना है, उन क्वेश्चन को आप छोड़ दीजिए। तो आपको 95% तक की अपनी तैयारी जो है कंफर्म रखना है। पाँच परसेंट तो ऐसा है आउट से आ सकता है, पर मेरी कोशिश रहेगी कि आपको जो है सारे क्वेश्चन बन पाए, ठीक है। तो मेरी कोशिश इतनी है कि मैं अच्छे से पढ़ाऊँ, और दूसरी चीज़ आप अच्छे से ध्यान से पढ़िए। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको क्या करना है। आपको जाना है कहाँ पे, टेलीग्राम चैनल पे, इसको ज्वाइन कर लेना है। इसको ज्वाइन करने के बाद आपको बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखने को मिलेगी, जैसे PGDCA फर्स्ट और dca फर्स्ट के कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट है। इस प्लेलिस्ट पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे जो है देखने को मिलेगा कंप्लीट प्लेलिस्ट, जिसमें आपको चारों पांचों सब्जेक्ट जो भी है आपके, और उसके अलावा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी यहाँ पे मिलने वाले हैं। साथ ही साथ आप रिवीजन वीडियो को भी देख लेना और डिटेल वीडियो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो उसको आप ज़रूर देख लेना। अरविंद टिप्स नाम का यूट्यूब चैनल इसी का पार्ट है, इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के अंतर्गत आप देखोगे तो आपको ये चैनल देखने को मिलेगा। तो इस चैनल के अंतर्गत आपको क्या-क्या मिलेगा, छोटी-छोटी टिप्स है, प्रोग्रामिंग से रिलेटेड डाउट या अन्य कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी छोटी-छोटी दिक्कतें आती है उनको मैं यहाँ पे सॉल्व कराते रहता हूँ। तो आप इस चैनल से ज़रूर जुड़िए और टेलीग्राम में आपको वीडियो भी और साथ ही पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो आप यहाँ पर ये सारे काम कर लीजिए। और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें, ताकि अपने दोस्तों को भी जो है आप जो है इसका जो हेल्प है वो मिल सके, साथ ही साथ उनका पेपर भी आप जो है अच्छा उनके हेल्प कर सके। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे ये क्वेश्चन जो है मैं फिर से यहाँ पढ़ाऊँगा नहीं, आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पाँचों यूनिट के क्वेश्चन है, पहली यूनिट, दूसरी यूनिट, तीसरी, इसके अलावा चौथी यूनिट और पाँचवीं यूनिट। तो पहली, दूसरी, तीसरी यूनिट में क्या-क्या सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अगर हम पढ़ें तो हमको क्या-क्या पढ़ना होगा। सबसे पहले अगर बात करें हम तो देखिए पहली यूनिट में आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग मिलती, परंतु हम वहाँ से नहीं पढ़ते। हम कहाँ से शुरुआत करते हैं पढ़ने की, हम पढ़ते हैं बेसिक रूप से पहले विजुअल बेसिक डॉट नेट के बारे में जानेंगे। विजुअल बेसिक डॉट नेट होता क्या है उसके बारे में जानेंगे। दूसरी यूनिट से हमको मिलता है कंप्लीट रूप से स्टेटमेंट, एरे है, डेटा टाइप है, वेरिएबल है, इनमें काम देखने को मिलता है। तीसरी यूनिट में हमको मिलता है विंडोज़ के साथ में जो फॉर्म डिज़ाइनिंग है वो देखने को मिलता है। साथ ही साथ हमको डायलॉग बॉक्सेस वगैरह और जो भी हमारे कंट्रोल्स होते हैं उनको पढ़ते हैं। फोर्थ यूनिट में आपको मिलता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, साथ ही साथ ओ मिलता है, कंपोनेंट, ऑब्जेक्ट मॉडल, जो भी चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे मिलेगी। पाँचवीं यूनिट में आपको मिलता है डेटाबेस प्रोग्रामिंग से रिलेटेड। तो इनके आसपास ही हमारा कंप्लीट रिवीजन होने वाला है। तो चलिए यहाँ पे हम जो है शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Programming with VB.Net का कुछ ओवरव्यू। तो यहाँ पे मैं जो है आपको ले चलता हूँ पीपीटी, जो पीडीएफ मैंने आपको शेयर किया हूँ उसके अंतर्गत। तो यहाँ पे देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट की अगर बात करूँ मैं तो ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एग्जाम में ज़्यादा पूछा भी नहीं जाएगा। हालांकि फिर भी आप जान लीजिए, प्रोग्रामिंग के अंतर्गत इंस्ट्रक्शन देखने को मिलता है, जो छोटी छोटी लाइन्स होती है वो इंस्ट्रक्शन कहलाती है। मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कंप्यूटर में कोई काम करना तो एक प्रोग्राम जो होता है वो आपको एक लाइन से मिलकर बना होता है। इन लाइन्स को ही हम क्या बोलते हैं, इंस्ट्रक्शन। जैसे मान लो प्रोग्राम बनाना तो सीक्वेंस होना चाहिए इंस्ट्रक्शन का, दूसरा कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की सहायता से उसको लिखा जाना चाहिए। तो ऐसा प्रोग्राम जो कंप्यूटर को कुछ काम करने के लिए बनाया जाता है वो विभिन्न लाइंस या विभिन्न इंस्ट्रक्शन में लिखा जाता है। उन इंस्ट्रक्शन को लिखने के लिए जिन भाषा का उपयोग किया जाता है उन्हें बोलते हैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या कंप्यूटर लैंग्वेज या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इन्हें हम बोला जाता है। ठीक है, जैसे कि सी है, सी प्लस प्लस, पाइथन है। इसी में हम पढ़ने वाले हैं किसके बारे में, visual basic dot net. Dot net तो हो गया आपका फ्रेमवर्क और विजुअल बेसिक हो गई आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो यहीं पे हम देखिए एल्गोरिदम, फ्लो चार्ट, ये सारी चीज़ आपको डिटेल में देखने को मिलेगी। इसका अलग वीडियो मैंने बना दिया हूँ, उसको जाकर आप देख लीजिए। चलिए यहाँ पे जो एल्गोरिदम होती है सेट ऑफ रूल्स होती है और फ्लो चार्ट जो होता है आपका ग्राफिकल वे में कन्वर्जन होता है। जो भी एल्गोरिदम हम लिखेंगे उसके बारे में हम ग्राफिकल रूप से रिप्रेजेंटेशन करना हो तो फ्लो चार्ट की ज़रूरत पड़ती है, और फ्लो चार्ट को अगर हम सिस्टमेटिक अगर प्रोग्रामिंग करना है तो हमको ज़रूरत होती है प्रोग्रामिंग या स्यूडो कोड की। तो ये तीन कॉन्सेप्ट हमारे देखने को मिलते हैं, इनको हम बोलते हैं प्रोग्राम ए I D S. ठीक है, मुख्य रूप से ए I D S इनको बोला जाता है। अब कंप्यूटर लैंग्वेज भी हम देखें तो कंप्यूटर लैंग्वेज दो कैटेगरी में थी। पहले हम प्रोग्रामिंग करते थे लो लेवल में और अभी हम प्रोग्रामिंग करते हैं हाई लेवल में। लो लेवल में मशीन लैंग्वेज आती थी, असेंबली लैंग्वेज, ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये सबको आपको फंडामेंटल में पढ़ लिए होंगे। और हाई लेवल में आपको basic, C, C plus plus, COBOL, Fortran, ये सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिलती है। मशीन लैंग्वेज जीरो वन के फॉर्म में लिखी जाती है, जीरो वन यानी कि इनको हम बिट बोलते हैं, बाइनरी डिजिट। असेंबली लैंग्वेज कुछ न्यूमेनिक कोड में लिखी जाती थी। इनको दोनों कन्वर्ट करने के लिए ज़रूरत, देखिए मशीन लैंग्वेज में तो कन्वर्जन नहीं होता था, इन्हें ट्रांसलेटर नहीं लगेगा। असेंबली लैंग्वेज में आपको असेंबलर की ज़रूरत पड़ती थी। ऐसे ही हाई लेवल में अगर प्रोग्रामिंग करेंगे तो हमको कंपाइलर की ज़रूरत पड़ेगी और एक पड़ेगी इंटरप्रेटर की। ठीक है, तो कंपाइलर जो है कंप्लीट पेज को एक साथ में कन्वर्ट करता है जीरो वन में, पर इंटरप्रेटर जो है आपके दस लाइन लिखी है, दस लाइन को कन्वर्ट करता है और इसको एग्जीक्यूट करता है। ऐसे ही दस बार वो काम करेगा। तो ये दोनों में सिर्फ इतना अंतर है। इसके अलावा आप देखोगे तो थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज जो हम देख सकते हैं, सी है, सी प्लस प्लस है, कोबोल है, फोर्ट्रान है, ये सब आपकी जो होती थी थर्ड जनरेशन, यानी कि ऐसी लैंग्वेज जहाँ पर सिर्फ कीबोर्ड का काम होता था, कीबोर्ड माउस का उपयोग नहीं होता था। पर माउस का उपयोग जहाँ होने लगा वो कहलाती है आपकी फोर्थ जनरेशन की लैंग्वेज। जैसे विजुअल बेसिक हम पढ़ेंगे तो विजुअल बेसिक देखिए, बेसिक का ही एडवांस वर्जन विजुअल बेसिक है जो कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बनाया गया हो, और इसको यूज़ करने के लिए एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत होती है जिसे हम बोलते थे डॉट नेट। और डॉट नेट कहाँ यूज़ होता है? डॉट नेट के अंतर्गत एक आईडी की ज़रूरत होती है जिसे हम बोलते हैं इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। और आईडी के बारे में हम पढ़ेंगे जिसको हम बोलते हैं माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो, और विजुअल स्टूडियो को हम पढ़ेंगे एडवांस वर्जन। चलिए आगे देखते हैं इसके फ़ायदे नुकसान आप देख लेना, हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आप देख सकते हैं। अब फाइनली हम बात करते हैं dot net framework. Dot net framework होता क्या है, एग्जाम में पूछा जाता है। इसका आर्किटेक्चर क्या है, इसकी संरचना को समझाइए, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है डॉट नेट के अंतर्गत। तो डॉट नेट फ्रेमवर्क की अगर बात करें तो डॉट नेट फ्रेमवर्क जो है माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के द्वारा सन 2002 में बनाया गया था। इसका जो पहला वर्जन लॉन्च हुआ था 1.0, ये ओनली विंडोज़ के लिए था। पर आगे के जितने भी वर्जन आए वो आपको देखने को मिलते हैं मल्टी प्लेटफॉर्म, यानी विंडोज़ के अलावा आपको लाइनक्स में देखने को मिलता है, आपको मैक में देखने को मिलता है। पर पहला जो वर्जन था वो ओनली विंडोज़ के लिए था। उसके बाद डॉट नेट फ्रेमवर्क क्या है, एक प्रकार का प्लेटफॉर्म है जहां विभिन्न प्रकार की लैंग्वेज आकर अपना जो है काम करती है, यानी कि विभिन्न प्रकार की लैंग्वेज का उपयोग करके जो डेवलपर है इसमें डेवलपमेंट करता है। तो विभिन्न लैंग्वेज में आ जाती है सिक्सटी प्लस लैंग्वेज, जिसमें से ग्यारह लैंग्वेज तो माइक्रोसॉफ्ट ने खुद बनाया है। इन लैंग्वेजेस का उपयोग करके जब हम कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो उनमें लिखा गया जो कोड कहलाता है वो कहलाता है आपका सोर्स कोड। क्या कहलाता है? Source code. पर सोर्स कोड को कंप्यूटर नहीं समझता, तो उसे कंपाइलर के माध्यम से क्या किया जाता है, कंपाइल करके एक मीडिएटर कोड में बदला जाता है, जिसे हम बोलते हैं M S I L, Microsoft intermediate language. और यहाँ पे एक सुरक्षित एनवायरनमेंट या एक सेफ वातावरण या सेफ एनवायरनमेंट की ज़रूरत पड़ती है, तो उसको मैनेज कौन करता है, मेमोरी मैनेजमेंट करना या फिर बहुत सारे सिक्योरिटी मैनेजमेंट करने का काम करता है C L R, common language run time. तो इसके द्वारा हम देख सकते हैं यहाँ पे ये मीडिएटर कोड है, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है। उसके बाद जब कंप्यूटर के लिए हमको कोड जनरेट करना तो एक कंपाइलर फिर लगता है, J I T, just in time compiler. इसके माध्यम से ये जो एम एस I L है इसको कन्वर्ट करके किस में बदल दिया जाता है, कंप्यूटर के लिए जो नेटिव कोड होता है, सी पी यू के लिए जो नेटिव कोड होता है उसमें बदल दिया जाता है। जब ये रन हो जाता है तो हमको फाइनली मिल जाता है आउटपुट। क्या मिल जाता है? आउटपुट। इसके अलावा इसमें जब एप्लीकेशन बनाते हैं तो तीन कैटेगरी में एप्लीकेशन बनते हैं। एक तो डॉस बेस्ड यानी कंसोल एप्लीकेशन, दूसरा विंडोज़ बेस्ड जैसे हम बोल सकते हैं एक कंप्यूटर पर जो रन होते हैं, और सर्वर बेस्ड मतलब जो होता है मल्टी कंप्यूटर, या हम बोल सकते हैं मोबाइल एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट की बात करें तो। इतना ये कंप्लीट आपका इंट्रोडक्शन हो गया डॉट नेट फ्रेमवर्क का। इसी के बारे में आपको इधर डिटेल लिखी हुई है। अब यहाँ पे एक आईडी की ज़रूरत पड़ेगी तो हम बात करेंगे किसकी, विजुअल स्टूडियो की। विजुअल स्टूडियो डाउनलोड कैसे करना है वो चीज़ आपको जो है मैंने डिटेल वीडियो में बता दिया, फिर भी आपको मैं एक बार यहाँ दिखा देता हूँ। अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से क्या बताना है, डिटेल बताना है। चलिए मैं यहाँ पे जो है न्यू न्यू पेज खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ। गूगल में चलते और यहाँ आपको लिखना है माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो 2022 करना है या कोई भी वर्जन करना है, आप ऐसे एंटर कर दीजिए। आपको जो पहली लिंक आएगी उस पर क्लिक कर दीजिए और इस पर जो है आपको डाउनलोड लिखा आ रहा है, डाउनलोड पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप जाओगे तो आपको देखिए यहाँ कम्युनिटी वाला डाउनलोड करना है, ये प्रोफेशनल के लिए रहता है जो पेड वर्जन है, एंटरप्राइज के लिए रहता है जो भी पेड वर्जन है। फ्री ट्रायल हालांकि उपयोग कर सकते हैं, लिखा है 90 डेज फ्री ट्रायल उपयोग कर सकते हैं। इसको भी आप 90 डेज यानी नब्बे नब्बे दिन उपयोग करके आप अपनी जो भी रिक्वायरमेंट उसको फुलफिल कर लीजिए, और अगर आप परचेस करना चाहें तो यहीं से आप परचेस कर सकते हैं। पर मेरी राय है कि आप पहले क्या करो, कम्युनिटी वाला उपयोग कर लो, उसके बाद आपकी रिक्वायरमेंट पूरी होती है तो आप इसे परचेज भी कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा फैसिलिटी मिलेगी। ठीक है, आप नॉर्मली कम फ्री डाउनलोड पर क्लिक करोगे, सेटअप डाउनलोड हो जाएगा और उसको इंस्टॉल कर लीजिए। तो इंस्टॉल करने के स्टेप्स मैं यहाँ पे नहीं बताऊँगा। चलिए आगे चलते हैं। हिस्ट्री देख लीजिए डॉट नेट की। तो डॉट नेट की हिस्ट्री मैंने शुरुआत में ही बता दिया। सबसे पहला जो वर्जन हुआ था 1.0 जो कि 2002 में लॉन्च किया गया था। फिर धीरे धीरे करके अगर देखें 2022 में आपको 4.8.1 जो वर्जन है वो देखने को मिलता है। विजुअल स्टूडियो 2022 में ये चलता है। तो विजुअल स्टूडियो हो गया आपका आईडी और डॉट नेट हो गया एक प्लेटफॉर्म और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गई जिसमें प्रोग्रामिंग की जाती है। तो तीनों ही चीज़ें अलग अलग है, पर कॉम्बिनेशन एक साथ आपको देखने को मिल रहा है। चलिए डॉट नेट के वर्जन के बारे में आप देख लेना, अगर क्वेश्चन आए तो बता सकते हैं। अब बात करते हैं आर्किटेक्चर की। तो डॉट नेट का आर्किटेक्चर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो आर्किटेक्चर कैसे, जैसे मैंने बताया डॉट नेट के अंतर्गत विभिन्न प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आकर काम करती है। तो सिंपल सी बात है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मतलब चाहे वो सी शार्प हो, चाहे विजुअल बेसिक हो, चाहे जे शार्प हो, कोई भी लैंग्वेज हो, वो किसी न किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ तो किया जाएगा और उसमें जो लिखा जाएगा वो कहलाएगा सोर्स कोड। क्या कहलाएगा? Source code. और सोर्स कोड जो होता है हमारी लैंग्वेज में, मशीन उसको समझ पाती क्या नहीं, पर मशीन तो क्या समझेगी, उसको एकमात्र भाषा समझ में आती है जीरो वन। यहाँ देखिए जब वो सोर्स कोड को कन्वर्ट किया जाएगा तो उसके लिए ज़रूरत होगी कंपाइलर की। तो हर एक प्रोग्रामिंग के पास अपना खुद का कंपाइलर होता है, जिसके माध्यम से उस कोड को एक ऐसे कोड में कन्वर्ट किया जाता है जो कि मिडिल कोड या कॉमन लैंग्वेज इंटरमीडिएट लैंग्वेज कहलाता है या माइक्रोसॉफ्ट इंटरमीडिएट लैंग्वेज कहलाता है, कोई भी हम बोल सकते हैं। तो वो यहाँ पे हो जाता है कॉमन इंटरमीडिएट लैंग्वेज। इसी को हम बोल देते हैं एम एस I L या फिर हम बोल देते हैं सी I L या हम बोल देते हैं I L. तो इनमें ये कन्वर्ट हो जाता है। अब यहाँ पे हमको security management, memory management, garbage collection, बहुत सारी चीज़ों की जरूरत होती है। तो उसको मैनेज कौन करता है? कॉमन लैंग्वेज रन टाइम, जिसे हम बोल देते हैं C L R, common language run time. तो ये कंप्लीट रूप से आप देखें प्रोसेस, और बाद में जे I T compiler के माध्यम से इसको जीरो वन यानी C P U native code में बदल दिया जाता है और सी पी यू द्वारा उसको रन करा दिया जाता है। ये कंप्लीट स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए। इसी को हम बोल देते हैं डॉट नेट का आर्किटेक्चर, यानी फ्रेमवर्क है एक प्रकार का। डॉट नेट क्या है? एक प्रकार का फ्रेमवर्क है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आकर काम करती है और मतलब काम करती है और यूज़र इसके माध्यम से सॉफ्टवेयर निर्माण करता है। अब ये सी एल आर का जो कंप्लीट स्ट्रक्चर है वही हमने जो पीछे देखे उसी के बारे में। तो सी एल आर सेपरेट पूछा तो आप इसके बारे में यहाँ स्ट्रक्चर बना के सी एल आर के बारे में लिख सकते हैं। एम एस I L मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, मीडिएटर कोड होता है जो कि प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है। जे I T compiler आपका जो आपका मीडिएटर कोड होता है उसको C P U native code में बदलता है।
क्लास लाइब्रेरी, जब भी विभिन्न प्रकार के फंक्शन की ज़रूरत होती है प्रोग्राम बनाते समय या कोई भी डेवलपमेंट के समय, तो उसके लिए क्लास लाइब्रेरी काफ़ी हेल्प करती है। यहाँ प्री डिफाइंड क्लासेस होती है, फंक्शंस होते हैं जो अलग अलग काम करने के लिए यहाँ पे बनाए जाते हैं। तो डॉट नेट फ्रेमवर्क की क्लास लाइब्रेरी को या तो बी सी एल बोल दो, बेस क्लास लाइब्रेरी, या तो उसको एफ सी एल बोल दो, फ्रेमवर्क क्लास लाइब्रेरी, अलग अलग नामों से उसको जाना जाता है। ठीक है, आगे बात करते हैं असेंबलीज़ की। जब भी हम प्रोग्राम रन करते हैं तो उससे क्या बनता है, या तो ई एक्स ई फाइल बनती है या तो डी एल एल फाइल बनती है। तो ई एक्स ई और डी एल एल जैसी ही बहुत सारी फाइल जहाँ पे होती है उसे हम बोल देते हैं डॉट नेट की असेंबलीज़। क्या बोल देते हैं, डॉट नेट की असेंबलीज़ बोल देते हैं। इसके बाद डॉट नेट की लैंग्वेज जो कि हमने ऑलरेडी देख ली है, सिक्सटी प्लस लैंग्वेज यहाँ डॉट नेट में उपयोग की जाती है, जिसमें से ग्यारह तो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा खुद डेवलप की गई है। इसके बाद common type system, dot net में जब भी हम कोई काम करते हैं विभिन्न डाटा पर काम करेंगे। विभिन्न डाटा का मतलब होता है वेरिएबल में काम करेंगे, उसमें हम ट्वेंटी, थर्टी स्ट्रिंग कुछ भी स्टोर कर सकते हैं। तो विभिन्न प्रकार के डाटा टाइप कौन कौन से हो सकते हैं, वैल्यू टाइप हो सकते हैं, रेफरेंस टाइप। वैल्यू टाइप में बिल्ट इन, यूजर डिफाइन कुछ भी हो सकते हैं। रेफरेंस टाइप में ऑब्जेक्ट टाइप के डाटा टाइप हो सकते हैं, इंटरफेस है, पॉइंटर। ये सभी डाटा टाइप में जब हम काम करेंगे तो इनको काम करने के लिए अलग अलग कन्वर्जन की ज़रूरत पड़ेगी। परंतु डॉट नेट में एक कॉमन सिस्टम होता है जिसे हम बोल देते हैं सी टी सी टी एस। तो सी टी एस के माध्यम से चाहे कोई भी डाटा टाइप में आप काम करो वो उसे कॉमन टाइप में बदल देता है, ताकि हमको अलग अलग प्लेटफॉर्म की ज़रूरत ना पड़े और एक ही जो सिस्टम है उससे काम हो जाए। तो सी टी एस क्या करता है, अलग अलग डाटा टाइप को एक कॉमन टाइप में बदलने का काम करता है। फिर ये आर्किटेक्चर हमने ऑलरेडी देख लिए। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे डॉट नेट फ्रेमवर्क का डिज़ाइन प्रिंसिपल अगर बोलें तो हम चाहे कोई भी वर्जन में काम करो आगे पीछे सपोर्ट कर लेता है। इसको बोल देते हैं इंटर ऑपरेटिबिलिटी। एक कोड जो हमारा बना है उसको एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म कहीं भी ले जाकर हम रन कर सकते हैं, इसे बोल देते हैं पोर्टेबिलिटी। मेमोरी मैनेजमेंट की फैसिलिटी सी एल आर में हमने देखे वो यहाँ पे मिलती है। सिंप्लीफाइड डेवलपमेंट यहाँ पे होता है, visual basic G U I based environment होता है, I D होती है, तो आराम से हम यहाँ पे डेवलपमेंट कर देते हैं। ये तीन प्रिंसिपल आपके डॉट नेट फ्रेमवर्क के अंतर्गत मिलते आते हैं डिज़ाइन के। इसके बाद आप देखिए इसके फ़ायदे देख लेना। फ़ायदे डॉट नेट फ्रेमवर्क के क्या क्या फ़ायदे हैं एग्जाम में पूछा जाए तो आप बता देंगे। डिसएडवांटेजेस यानी कि नुकसान देख लेना इसके। डॉट नेट फ्रेमवर्क तो हमने यहाँ पे देखिए प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट देख लिया डॉट नेट फ्रेमवर्क का विजुअल बेसिक। तो visual basic high level programming language है, पहले बनाई गई थी बेसिक, बेसिक में काम करना। हालांकि पहले थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज थी, थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज को अगर काम करें तो वो बहुत ज़्यादा कठिन थी, उसी को लेकर यहाँ पे बेसिक बनाई गई। बेसिक थी आपकी C U I based, C U I मतलब कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस। इसी का बाद में जो है विजुअल वाला जो वर्जन है लॉन्च किया, तो विजुअल के साथ में बेसिक जुड़ गया तो क्या बन गया, बीबी, यानी कि विजुअल बेसिक बन गया। तो विजुअल बेसिक इस प्रकार से आपके सामने होकर आई, जिसका पहला वर्जन लॉन्च हुआ था विजुअल बेसिक 1.0। फिर धीरे धीरे ये अपग्रेड हुआ तो आपको देखने को मिलेगा 6.0 और फिर ये डॉट नेट के साथ आने लगी। ठीक है, डॉट नेट अलग से यूज़ किया जाता है और विजुअल बेसिक 6.0 में खुद का फ्रेमवर्क हुआ करता था। चलिए यहाँ पे कुछ फीचर्स है, इनको आप ध्यान रख लेना। ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है।
उप्स क्या होता है वो हम आगे पढ़ने वाले हैं। यूज़र इंटरफेस इसमें काफ़ी अच्छा मिल जाता है, आसानी से डिज़ाइन कर सकते हैं। कुछ कोड लिखना होता है, कुछ कोड ऑटोमेटिक आ जाता है। हेल्प सिस्टम होता है, अगर कोई दिक्कत आती है तो। ऑटोमेटिक सिंटेक्स चेकिंग यहाँ देखने को मिलती है। ऑटोमेटिक हेल्प यहाँ होता है। ऑटो कंपाइलेशन की फैसिलिटी होती है। जी आई बेस्ड प्रोग्रामिंग है। Integrated development design, auto complete की फैसिलिटी यहाँ, ये सारी इसके विशेषताएं होती है डॉट नेट की, मतलब विजुअल बेसिक की। तो डॉट नेट प्रोग्रामिंग के अंतर्गत जो विजुअल बेसिक है उसकी फीचर्स आप यहाँ पे देख लेना, इसके फ़ायदे यहाँ पे देख लेना। और उसके बाद नुकसान की बात करें, नुकसान ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं है, एक लाइन का है, एक दो लाइन, तो कोई दिक्कत नहीं, फिर भी ध्यान रख सकते हैं। इसके एडिशन आते हैं, जैसे लर्निंग एडिशन सीखने के लिए, प्रोफेशनल के लिए रहता है, और एंटरप्राइज में इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलता है, तो इसको भी एक बार देख लेना। अब अंतर आ जाता है एग्जाम में, अंतर क्या आएगा, पुराना विजुअल बेसिक 6.0 था और दूसरा जो हमारा है डॉट नेट फ्रेमवर्क के साथ में विजुअल बेसिक। तो यहाँ पे ये प्रोसीजर ओरिएंटेड था, ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड आ गया, ठीक है। इसमें कंस्ट्रक्टर नहीं था, इसमें ऑल कंस्ट्रक्टर हैं। इसमें इनहेरिटेंस नहीं था, इसमें इनहेरिटेंस है। इसमें जो है प्रोग्रामिंग सीखना कठिन था, यहाँ आसान हो गया। ये इनबिल्ट फ्रेमवर्क था, यहाँ पे डॉट नेट फ्रेमवर्क है। तो कुछ ऐसे आप अंतर ध्यान रख लीजिए, डिटेल में थ्योरी में आपको मिल जाएगा, पीडीएफ आप देख लेना। यहाँ देखिए डॉट नेट और जावा में अंतर पूछा जाएगा, तो यहाँ पे जो कोड कन्वर्ट होता है उसे हम क्या बोलते हैं, एमएसआईएल। जावा में जो कोड कन्वर्ट होता है उसे बोल देते हैं वाइट कोड। यहाँ देखिए माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया, ये सन कंपनी ने बनाया। ये जो है फुल्ली अवेलेबल विंडोज़ प्लेटफॉर्म के लिए। ये जावा जो है अनेक प्लेटफॉर्म में काम करता है। डॉट नेट जो है मेनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। यहाँ जो है क्या करता है ये ओनली जावा को। यहीं वर्क कॉमन प्लेटफॉर्म होता है, जावा का प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट होता है। चलिए ये तो हो गई बात अंतर की। माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो हमने डाउनलोड करना देख लिए, कौन सा वाला 2022। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए, हालांकि एग्जाम के पहले हमको डाउनलोड नहीं करना है, आप सिर्फ रिविज़न कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ये हो गया आईडी। तो सीधे हम यहाँ पे जो है काम करना देखते हैं। स्टार्ट में जाएंगे और आपको जो है सर्च करना है विजुअल स्टूडियो 2022। ऐसे आपने देखिए स्टार्ट किए, देखिए यहाँ पे आ गया, जो हमारी रिसेंट रिसेंट में जो प्रोजेक्ट काम किए वो दिख रहा है। उसके बाद आपको नया प्रोजेक्ट बनाना तो वो विंडो दिख रही है। तो यहाँ पे आ जाता है क्रिएट न्यू, यहाँ पे आपको कौन सा बनाना है, विजुअल बेसिक का, विंडोज़ का और डेस्कटॉप बेस्ड। तो आप यहाँ से देखिए नीचे चलिए और आपको सेलेक्ट करना है क्या है, माइक्रोसॉफ्ट देखिए Windows form application dot net framework के साथ, इसको आपको क्लिक करना है और आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करोगे तो आप नाम देंगे, नाम देंगे तो हम दे देते हैं माय प्रैक्टिस या फिर एग्ज़ाम प्रैक्टिस कर लीजिए। एग्ज़ाम प्रैक्टिस करके हमने ये कर लिए। लोकेशन हमारी ऑलरेडी है, नहीं है तो आप ऐसे जाओ और ऐसे सेव कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको सॉल्यूशन का नाम, डॉट नेट फ्रेमवर्क कौन सा यूज़ कर रहा है वो आपको दिख रहा है और आपको सीधे चलना है क्रिएट पे। जैसे आप क्रिएट पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे जो है ये नया प्रोजेक्ट बनता हुआ नज़र आएगा, जिसमें मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे जो दिख रहा है कंप्लीट, ये आईडी है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, ठीक है।
इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट क्या होता है? जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर बनाते हो तो आपको विभिन्न टूल्स की ज़रूरत पड़ती है। मतलब डेवलपमेंट करते समय विभिन्न टूल्स कौन-कौन से, जैसे आपको कंट्रोल बॉक्स चाहिए, टूल बॉक्स, फिर उसके बाद डेटाबेस के लिए सर्वर एक्सप्लोरर चाहिए, फॉर्म डिज़ाइनिंग करने के लिए इसके अंदर कोडिंग क्या करना उसके लिए चाहिए, उसके बाद आपको सॉल्यूशन एक्सप्लोरर चाहिए जो कि आपके प्रोजेक्ट की सारी इन्फॉर्मेशन दिखाए, आपको प्रॉपर्टीज़ विंडो चाहिए जो आपके प्रोजेक्ट की जो भी कंट्रोल है उनको प्रॉपर्टीज़ को सेट करे। तो ये सारे एरर बताए, आउटपुट की विंडो बताए, ऑब्जेक्ट को ब्राउज करना, ये सारे कंट्रोल क्या है, ये सारे जो टूल्स है वो आपके डिज़ाइनिंग के लिए, डेवलपमेंट के लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं। तो अब है कहाँ ये, एक ही स्क्रीन पर। तो ऐसी स्क्रीन जहाँ पे हमको डेवलपमेंट के लिए सारे टूल्स अवेलेबल होते हैं उस विंडो को हम बोल देते हैं आईडीई, यानी कि इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, जिसमें आपको टूल बॉक्स देखने को मिलेगा। ठीक है, टूल बॉक्स की अगर बात करूँ मैं तो टूल बॉक्स का प्रयोग काहे के लिए होता है कि ये जो है लेबल कंट्रोल जो भी हम ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, ऐसे लाकर देखिए इस प्रकार से इस लेबल को हम जो है, और नीचे टेक्स्ट बॉक्स की बात करें तो टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर सकते हैं, ये देखिए टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर सकते हैं। इन टेक्स्ट बॉक्स को लाकर हम जो है इनकी प्रॉपर्टीज़ को सेट कर सकते हैं। तो हमारे ड्रॉ करने का हो गया टूल बॉक्स और फॉर्म। इन सबको एक साथ सेलेक्ट करके हम देखिए प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, यहाँ फॉन्ट में जाएंगे और फॉन्ट में जाके हम ऐसे 16 कर लेते। देखिए जो है फॉन्ट बड़े हो गए, चाहे तो आप ऐसे मैनेज कर लीजिए थोड़ा, और इसके बाद इनकी जो है प्रॉपर्टीज़ भी हम सेट कर सकते हैं। तो ये चीज़ हो गई हमारी क्या, IDE, integrated development environment. New project हमने बनाना देख लिए। उसके बाद इसी में मतलब हमारा जो फॉर्म वन है, फॉर्म वन में ही देखिए यहाँ फॉर्म वन दिख रहा है सॉल्यूशन एक्सप्लोरर में। तो फॉर्म वन में हमारा जो है क्या है, एक और फॉर्म लाना है। तो आप जाओगे कहाँ पे, प्रोजेक्ट में, और यहीं पे लिखा है ऐड विंडोज़ फॉर्म। ऐसे ऐड विंडोज़ फॉर्म में जाओगे, कॉमन कंट्रोल के अंतर्गत देखिए कॉमन आइटम में विंडोज़ फॉर्म सेलेक्ट है, इसी में विंडोज़ फॉर्म, फॉर्म टू, और आप ऐड कर दोगे। ऐसे स्टेप्स पता होनी चाहिए आपको। ये तो हो गया विंडोज़ फॉर्म को ऐड करने का। दूसरा, इसको सेव कैसे करें, फाइल मेनू में जाएंगे, सेव पे जाएंगे, आपका प्रोजेक्ट ऑलरेडी लोकेशन पे है तो सेव हो गया। दूसरी चीज़, आपको ओपन करना है तो ओपन कर सकते हैं आप यहाँ से पुराना बना हुआ प्रोजेक्ट। साथ ही आपको पूछा जाएगा रन करना, तो आप एक तो डीबग मेनू से कर सकते हैं स्टार्ट डीबगिंग, एक तो आप कर सकते हैं यहीं से टूल बार से स्टार्ट डीबगिंग। जैसे हम इसको रन करेंगे तो हमने जो भी फॉर्म बनाए थे वो आपकी विंडो पे डिस्प्ले हो जाएगा रनिंग मोड में, जहां हम काम कर सकते हैं। अब आपको दिख रहा होगा ये लेवल वन, लेवल टू दिख रहा है, बटन वन, इनको बदल भी सकते हैं। ये चीज़ आपने पहले भी देख रखा होगा तो कोई दिक्कत नहीं, इनको आप बदल सकते हैं। चलिए हम जो है आईडी हमने पढ़ ली, अब चलते वापस से हम कहाँ पे फिर से हम जो है यहाँ पे देख पाते हैं। चलिए यहाँ पे जो है मैंने आपको विंडो आईडी दिखाया था, ये देखिए न्यू प्रोजेक्ट कैसे बनाना ये हमने देख लिए। वर्जन्स ऑफ विजुअल स्टूडियो की बात करें तो आपको 97 से देखने को मिलता है। आगे देखोगे तो अभी हम जो उपयोग कर रहे हैं देखिए इसके पहले 2019 था, अब हम 2022 यूज़ कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है, code editor, debugger, designer, extensibility, ये सारी चीज़ डॉट नेट के अंतर्गत यानी विजुअल स्टूडियो में देखने को मिलता है। और विजुअल स्टूडियो की आईडी हमने ऑलरेडी देख ली है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट जिसे हम बोलते हैं। यहाँ हम देखोगे तो एलिमेंट आपको मेनू बार देखने को मिल जाएगा, टूल बार है, उसके बाद टूल बॉक्स है, फॉर्म डिज़ाइनर जिसमें हमने डिज़ाइन किए, प्रॉपर्टीज से प्रॉपर्टी सेट होती है, कोडिंग विंडो से कोड करेंगे हम अभी थोड़े समय बाद, सॉल्यूशन एक्सप्लोरर होती है जहाँ पे सारा सॉल्यूशन दिखता है, फॉर्म वन, फॉर्म टू। इसके अलावा सर्वर एक्सप्लोरर में डेटाबेस से रिलेटेड जानकारी दिखती है। ऑब्जेक्ट ब्राउज़र में विभिन्न क्लासेस के ऑब्जेक्ट हम सर्च कर सकते हैं। उसके बाद एरर लिस्ट में जो भी गलतियाँ होती है प्रोग्रामिंग में उनको दिखाने का काम किया जाता है। इसके बाद फॉर्म लेआउट में जो भी स्ट्रक्चर होता है फॉर्म का वो दिखाया जाता है। फिर आउटपुट यानी असेंबलीज वगैरह देखने के लिए हमको आउटपुट विंडो की ज़रूरत होती है। तो ये हो गया आईडी के एलिमेंट, कंपोनेंट, जितने भी उसके पार्ट्स होते हैं इनके बारे में आप यहाँ पे एक एक करके पढ़ लेना। मीनू बार हो गया, टूल बार हो गया, टूल बॉक्स हो गया, फॉर्म डिज़ाइनर है, ये सारी चीज़ हम अभी बार बार इनका उपयोग करेंगे। इन सब के बारे में आपको सारी चीज़ें पता होने चाहिए, तभी जो एग्ज़ाम में आईडी के बारे में आप लिख सकते हो। इसके बाद एक क्वेश्चन और आता है जिसको हम बोल देते हैं, देखिए वर्किंग ऑन प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट में काम कैसे करते हैं। तो देखिए हम अभी देखे हैं न्यू प्रोजेक्ट बनाना, बिल्कुल देख ली है, प्रोजेक्ट को सेव करना भी देख लिए, ओपन कैसे करना, ये नॉर्मल चीज़ें हैं। फिर उसके बाद रन करना ये भी देख लिए, और विंडोज़ फॉर्म को ऐड करना है। अगर इन पाँचों स्टेप को स्टेप्स को मिला दे तो ये प्रोजेक्ट में वर्किंग कहलाती है। चलिए आगे देख लेते हैं, इन पांचों ऑप्शन आपसे बनना चाहिए, आप एक बार थ्योरी में ज़रूर पढ़ लेना। फिर एक क्वेश्चन और आता है, विंडोज़ मैनेजमेंट को समझाइए। तो विंडोज़ मैनेजमेंट मतलब जो टूल बॉक्स है, टूल बॉक्स में आप देखोगे तो ये एक पिन की बटन दिख रही है, एक बटन दिख रही है एरो की। तो चलिए चलते हैं। तो देखिए यहाँ पिन की बटन जो दिख रही है इसमें मिलते हैं पांच ऑप्शन। एक तो मिलता है आपका फ्लोट। फ्लोट का मतलब होता है जो टूल बॉक्स है वो आपका स्थिर नहीं है, कहीं भी आपका जो है रोटेट हो जा रहा है, मतलब एक प्रकार से फ्लोट हो जा रहा है। पर आप इसमें दूसरा ऑप्शन चाहते हो डोक, तो वो अपनी जगह पे डोकिंग हो जाएगी। जैसे आप देखते हैं ना जो जहाज़ होते हैं बड़े बड़े समुद्र के किनारे जो आपका बंदरगाह होते हैं वहाँ डॉक कर दिए जाते हैं, ठीक है। ऐसे ही ये जगह पे डॉक हो गया। डॉक एज टैप्ड, यहाँ देखिए ऊपर आ गया फॉर्म वन, फॉर्म वन जो कोडिंग है इसके हिसाब से देखिए यहाँ डॉक हो गया। फिर राइट क्लिक करोगे तो फिर से डॉक कर दो, अपनी जगह में चल जाएगा। ऑटो हाइड का मतलब होता है जब तक इसका उपयोग हो तभी तक दिखे, नहीं तो ये हट जाए, इसी को बोल देते हैं ऑटो हाइड। फिर हम चलते हैं और यहाँ पे देखिए ऑटो हाइड को बंद करने के लिए पिन बटन को क्लिक करें, ऑटो हाइड बंद हो चुका है। और लास्ट होता है हाइड, इसका मतलब क्लोज, ये यहाँ से नहीं दिखाना तो क्लोज कर दो। फिर आप जाओगे व्यू में, आपको जितनी भी टूल बॉक्स से रिलेटेड या जितनी भी विंडोज़ है VB.Net में, विजुअल स्टूडियो में, वो सब यहीं से दिखेगी। जैसे टूल बॉक्स है, ऊपर देखो कोड विंडो दिख जाएगी, डिज़ाइनर विंडो दिख जाएगी, शॉर्टकट आप देख लीजिए उसके सामने लिखा हुआ है। फिर उसके बाद सॉल्यूशन एक्सप्लोरर है, सर्वर एक्सप्लोरर है। इसके बाद आप नीचे जाओगे तो आपको जो है क्लास विंडो दिखेगी, ठीक है, ऑब्जेक्ट ब्राउज़र है, एरर लिस्ट है, आउटपुट विंडो है, टूल बॉक्स है। इन सबको देखना है तो आप कहाँ जाओगे, व्यू मेनू में। और व्यू मेनू से ही आप दिखा भी सकते हैं और छुपा भी सकते हो, चाहे तो आप यहाँ से बंद कर दो, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हो गया आपके विंडोज़ मैनेजमेंट, यानी कि एग्जाम में क्वेश्चन है विंडोज़ मैनेजमेंट, तो आप इसके बारे में स्टेप्स लिख सकते हो एक विंडो बनाकर। आगे देखिए एनवायरनमेंट सेटिंग का क्वेश्चन आता है तो आप कहाँ जाओगे, जब भी हमको विजुअल स्टूडियो में काम करना होता है तो कुछ बेसिक सेटिंग की ज़रूरत होती है, जिसे हम बोल देते हैं एनवायरनमेंट सेटिंग। तो बेसिक सेटिंग तो ऑलरेडी रहती है, पर फिर भी हम अगर चाहें तो इसको मैनेज कर सकते हैं। कहाँ से? देखिए मेनू बार में ही टूल में जाएंगे, टूल्स में यहाँ ऑप्शन बार दिख रहा है, देखिए ऑप्शन मेनू, और यहीं पे आपको दिखेगा ऑप्शन में ही एनवायरनमेंट सेटिंग दिख रही। एनवायरनमेंट सेटिंग में सबसे पहला होता है जनरल। जनरल में आपको थीम बदलने को मिलेगा, जैसे आप देखो डार्क कर देते हैं, ओके कर देते हैं। देखिए ये जो आपका बीबी जो आपका विजुअल स्टूडियो है वो आपका डार्क हो जाएगा। फिर से चलिए टूल्स में ऑप्शन में चलिए, डार्क की जगह आप ब्लू कर सकते हो, देखिए ब्लू कर लीजिए, आप वाइट कर सकते हो, आपकी मर्जी, आपको कैसा एनवायरनमेंट अच्छा लग रहा है। तो ये हो गया आपका क्या थीम से रिलेटेड। नीचे आप देखो कि कॉन्ट्रास्ट सेटिंग देख सकते हैं, केस टाइटल केस सेटिंग देख सकते हैं, मीनू की सेटिंग है, देखिए बहुत सारी सेटिंग। इस ऐसे समझ सकते हैं आपकी जितनी भी प्रकार की जो कॉन्फ़िगरेशन है, जितनी भी प्रकार की प्रेफरेंस है, वो सारी चीज़ें कहाँ से सेट होगी, टूल में जाकर ऑप्शन में, जिसमें एनवायरनमेंट सेटिंग आपको देखने को मिलता है। यहीं पे आपको डॉक्यूमेंट से रिलेटेड फॉन्ट क्या रखने हैं, आपको फॉन्ट का कलर क्या रखना है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलेगी, एनवायरनमेंट सेटिंग में। तो I hope ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख लेना, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है, मैंने आपको बता दिया कहाँ से क्या होता है, ठीक है। इसके बाद आपको देखिए जो कॉमन प्रॉपर्टीज़ देखने को मिलती है। कॉमन प्रॉपर्टीज़ का मतलब होता है, देखिए यहाँ पे जो है आपको ये कॉमन प्रॉपर्टीज़ लिखी हुई है, तो इन प्रॉपर्टीज़ को हम जो है देख लेते हैं। यहाँ पे आपको अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन कैसे आएगा आपने देख लिया होगा। देखिए यहाँ से आपको बोल दिया जाएगा button, check box, label, list box, इनको समझाइए, इनकी प्रॉपर्टीज़, इनके इवेंट और इनके मेथड के साथ में। तो बटन कंट्रोल होता क्या है, डेफिनेशन अगर आपको पता है तो आप सारी चीज़ें लिख सकते हैं। कैसे बटन का काम होता है जो भी काम किया गया है उसको कमांड के रूप में प्रोसेस करना, यानी कि कोडिंग कहाँ होती है, बटन में ही, ज़्यादातर तो बटन में ही होती है, पर हम चाहें तो और दूसरी जगह भी हम कर सकते हैं। डबल क्लिक करेंगे तो देखिए बटन के क्लिक इवेंट पे कोडिंग होती है। मान लो हमको यहाँ पे क्या करना है, एक मैसेज शो करना है, तो आप मैसेज बॉक्स वाला जो है डॉट शो ये मेथड लगाओगे और यहाँ लिख दोगे हेलो एस एस डब्ल्यू एजुकेशन, इस प्रकार से आप लिखोगे और सिंपल आप जो है इसको क्या कर दोगे, राइट क्लिक करके व्यू डिज़ाइनर, और अब इसको आप रन कराओ। रन कराओगे, देखिए हमने बटन के क्लिक इवेंट में काम किए तो ये देखिए तो दूसरा फॉर्म हो गया। दूसरा फॉर्म में ना करके हम देखिए फॉर्म के स्टेप्स को बदलना है। मान लो इस फॉर्म से हम कहाँ जाना चाहते हैं, फॉर्म वन में, तो इसी के अंतर्गत हम एक और बटन ले लेते हैं। ये फॉर्म की नेविगेशन कहलाएगी। जब आपसे पूछा जाएगा एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कैसे जाएंगे, तो पहले तो आप देखिए यहाँ पे जो है आ, ये फॉर्म वन में, ये देखिए हम फॉर्म वन में चलें और फॉर्म वन में ही हम क्या बटन लेते हैं, एक यहाँ पे देखिए एक बटन ले लेते हैं और इस बटन का नाम कर देते हैं हम नेक्स्ट। कैसे करेंगे अभी मैं बताऊंगा। इसमें हम कोडिंग कर लेते क्या, फॉर्म फॉर्म कौन सा हमारा फॉर्म है two, form two dot show कर देते हैं। ये मेथड है। मेथड का मतलब एक छोटा सा मॉड्यूल, यानी बड़े बड़े काम को करने के लिए हम उसके टुकड़ों में बांट देते हैं। उसी पर्टिकुलर टुकड़े को जो एक विशेष काम करता है उसे बोल देते हैं मेथड। और मेथड हमारी है शो। शो क्या करेगा, जिस फॉर्म का नाम लिखा जाएगा उसको शो कर देगा। और ये खुद को हाइड करने के लिए मी डॉट हाइड, क्या करेंगे, मी डॉट हाइड। चलिए इसको रन करिए तो देखिए आपका पहला फॉर्म शो हो रहा है। पहला फॉर्म शो हो रहा है, नीचे वाली बटन क्या करेगी, क्लिक करने पे नेक्स्ट फॉर्म पर ले जाएगी। देखिए ले आए, दूसरा फॉर्म शो हो गया। अब बटन वन पर क्लिक करेंगे तो एक मैसेज डिस्प्ले हुआ, कौन सा, हेलो एस एस डब्ल्यू एजुकेशन। तो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में हम कैसे गए, बटन के माध्यम से। और बटन के माध्यम से कैसे गए, देखिए हमने यहाँ पे कोडिंग करे हैं बटन टू में। और इवेंट क्या है, इवेंट मतलब एक घटना, क्लिक करना भी एक घटना है। ऐसे ही बहुत सारे इवेंट आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ देखिए आपको क्लिक से रिलेटेड इवेंट मिलेंगे, क्लिक से रिलेटेड मिलेंगे, माउस से रिलेटेड इवेंट मिलेंगे, माउस डाउन है, माउस एंटर, माउस आवर, इनके बारे में सारी चीज़ लिखी है। आप नाम याद रख लीजिए ताकि आप इनके बारे में लिख सकें। इसी के साथ कीबोर्ड से रिलेटेड इवेंट होते हैं, देखिए key down, key press, key up. अब ये इवेंट की बात हो गई। यहाँ बात करते हैं हम प्रॉपर्टीज़ की। मान लो बटन की प्रॉपर्टीज़ अगर दिखाऊं मैं तो बटन की प्रॉपर्टीज़ कैसे देखेंगे, यहाँ देखिए बटन, और ये बटन आपको देखने को मिलेगी। ऊपर देखिए बटन वन लिखा है। सबसे ऊपर चलें तो अल्फ़ाबेट फॉर्म में आप देख सकते हैं या कैटेगरी फॉर्म में देख सकते हैं। यहीं बटन के बाद इवेंट भी दिख रहा है तो इवेंट आप देख लीजिए, यहाँ से भी देख सकते हैं। मैंने आपको कोडिंग में दिखाया हूँ, तो आप यहाँ से प्रॉपर्टीज़ देख लीजिए अल्फ़ाबेट फॉर्म में। सबसे शुरुआत में आपको नेम दिखेगा जो बटन को आइडेंटिफाई करेगा कि किस नाम से बटन है। पर इसमें जो डिस्प्ले हो रहा है वो चेंज कहाँ से होता है, वो होता है आपका टेक्स्ट से। जैसे मान लो मैं इसमें कर देता हूँ ओके, तो देखिए इसमें नाम बदल गया ओके। इसके बाद हम चाहते हैं कि यहाँ देखिए आपको यहाँ जो है बैक कलर देखने को मिलता है। बैक कलर का मतलब क्या होता है कि इसके बैकग्राउंड का क्या कलर रहना चाहिए। ये देखिए हमने बैक कलर कर दिए। इसमें बैकग्राउंड में कोई इमेज लाना तो वो भी हम ला सकते हैं। छोटी सी इमेज लाना है, जैसे मान लो आपको छोटी सी, चलिए मैं यहाँ पे जो है आपको इमेज लाना बताता हूँ। कोई भी एक इमेज ले आते हैं, ये बैकग्राउंड में हम लोगो ही ले आते हैं। ये देखिए हमने लोगो ले आए, ओके कर दिए, तो देखिए बैकग्राउंड में लोगो आ गया। अब यहाँ आपका टेक्स्ट नहीं दिख रहा है, तो आपको टेक्स्ट को बदलने के लिए टेक्स्ट का कलर बदलना होता है। देखिए फॉर कलर, और फॉर कलर आप बदल दो क्या, वाइट, वाइट रख दोगे, देखिए बटन जो है आपकी दिखने लगी, मतलब नाम भी दिखने लगा। इसी प्रकार आप देखिए बैकग्राउंड इमेज तो हो गया, आप यहाँ पे जो है इनेबल डिसेबल भी कर सकते हो, यानी कि रन टाइम पे काम करेगा नहीं करेगा ये भी आप कर सकते हो। साथ ही आप फॉन्ट की स्टाइल बदल सकते हो। मान लो आपको बोल्ड करना है, ये देखिए फॉन्ट बढ़ाना तो देखिए ये बढ़ा सकते हैं। अगर इसका कलर बदलना है तो आप वाइट की जगह क्या कर दो, मान लो येलो कर देते तो ये चेंज हो गया। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे लॉक और अनलॉक कर सकते हैं आप इस बटन को। हर एक कंट्रोल में ये फैसिलिटी मिलेगी। ट्रू कर दोगे तो लॉक हो जाएगा, फॉल्स कर दोगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। इसके बाद आपको साइज़ देखने को मिलता है, इसी के साथ टैब इंडेक्स प्रॉपर्टी देखने को मिलती है कि कर्सर से किस कितने बार प्रेस करेंगे तब ये बटन आएगा, मतलब रन टाइम पे क्या आएगा शुरुआत में ही, सेकंड में क्या आएगा, फोर थर्ड में क्या आएगा, फोर्थ में। तो ये जो दिखाता है ये एक कम दिखाता है, यानी कि अगर पाँचवें नंबर पे आएगा तो ये चार दिखाएगा, अगर जीरो करेंगे तो वो एक में आएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे ये दिखाता है। टेक्स्ट हमने देख लिया, टेक्स्ट का अलाइन क्या रहेगा, मान लो आपको लेफ्ट करना तो देखिए लेफ्ट हो गया, सेंटर करना सेंटर कर सकते हैं। टेक्स्ट को मतलब जो बटन है आपकी दिखाना नहीं दिखाना रन टाइम पे, तो उसके लिए विजिबल और इनविजिबल होता है। तो ये तो बात हो गई किसकी, प्रॉपर्टीज़ की। आई होप आपको ये प्रॉपर्टीज़ समझ में आई होगी। इवेंट मैंने बता दिया कि क्लिक करना, साथ ही आप डबल क्लिक कर सकते हो, हावर कर सकते हो, बहुत सारे इवेंट यहाँ से मैनेज कर सकते हो। उसके बाद मेथड, जो छोटे छोटे प्रोग्राम्स होते हैं वो मेथड कहलाती है। ऐसे बहुत सारी मेथड आपको देखने को मिलेगी। तो कॉमन प्रॉपर्टीज़ आप याद रख लीजिए, हर एक कंट्रोल को हम एक एक करके यहाँ पे देख लेंगे, पर प्रॉपर्टीज़ कॉमन ही होती है हर एक कंट्रोल की। तो आप आठ दस प्रॉपर्टी याद रख लीजिए ताकि एग्जाम में आप लिख सकें। प्रॉपर्टीज़, इवेंट, मेथड। देखिए यहाँ पे आपको इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग मिलेगी। जो इवेंट पे आधारित प्रोग्रामिंग होती है उसे बोल देते हैं इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग, जिसके अंतर्गत हमने विभिन्न इवेंट देखे, जैसे माउस से रिलेटेड इवेंट देखे, mouse down, mouse enter, mouse hover, mouse leave, mouse move है, माउस अप है, इसके अलावा माउस व्हील है। कीबोर्ड से रिलेटेड इवेंट हमने देखे, कीबोर्ड डाउन है, मतलब की डाउन है, की प्रेस है, की अप है। तो इनके बारे में आप थोड़ा थोड़ा लिख दीजिए, तो उससे क्या हो जाएगा, हमारे जो आंसर है वो कंप्लीट हो जाएंगे। साथ ही एग्जाम्पल में आप टेक्स्ट बॉक्स पूछा तो टेक्स्ट बॉक्स का एग्जाम्पल ज़रूर बनाइए, मतलब टेक्स्ट बॉक्स कैसा दिखता है, कितनी प्रॉपर्टी होती, सारी चीज़ें। फिर मेथड में मैंने शो बताया आपको, शो के साथ हाइड भी होता है, क्लोज होता है, क्लियर होता है, मूव होता है, ड्रैग होता है, रिफ्रेश। इन सबको याद रख लीजिए ताकि आपको जो एग्जाम में आए तो वो आप लिख सके। इसी के साथ बहुत सारी मेथड और होती है, कट, कॉपी, पेस्ट वगैरह जो हम नोटपैड प्रोग्राम में यूज़ किए थे, ये सारी चीज़ आप पढ़ लेना। चलिए अब एक चीज़ें आती है कि आपको VB.NET के अंतर्गत स्टेटमेंट क्या होती है उसको समझाइए। तो स्टेटमेंट मतलब एक कंप्लीट प्रोग्राम, और प्रोग्राम के अंतर्गत विभिन्न चीज़ें यूज़ होती है। जैसे आप देखिए, हम जब प्रोग्राम यहाँ पे बनाते हैं तो चलिए एक प्रोग्राम बना लेते हैं। पहले हम चलते हैं विजुअल स्टूडियो में, और विजुअल स्टूडियो में चल के फॉर्म वन में चलते हैं। फॉर्म वन में हमने क्या बनाया है, यहाँ देखिए ये जो लेबल वन है, लेबल वन की प्रॉपर्टी हम चेंज कर लेते हैं कि ये इसका नाम कर देते हैं वैल्यू वन। क्या कर देते हैं, वैल्यू वन, और इसका नाम कर देते हैं हम वैल्यू टू। जब ये हम कर देते हैं तो यहाँ से आपको देखने को मिलता क्या, ये देखिए हमने नाम बदल दिए। अब जो बटन है आपकी बटन वन, बटन वन में हम क्लिक कर रहे हैं तो कुछ नहीं हो रहा, देखिए खाली है। पर बटन वन में क्लिक करें तो क्या होना चाहिए, ये दोनों टेक्स्ट बॉक्स में जब डाटा एंटर किया जाएगा वो कहीं ना कहीं स्टोर हो जाए, यानी वेरिएबल लेना पड़ेगा। जब स्टोर हो जाए तो कहाँ जाए वो, वो कैलकुलेट भी हो जाए, और कैलकुलेट होने के बाद एक मैसेज बॉक्स के थ्रू वो प्रिंट हो। तो हम यहाँ पे जाएंगे, डबल क्लिक करेंगे, और जब भी हम वेरिएबल लेते हैं तो हम ले लेते हैं डिम कीवर्ड, और वैल्यू वन नाम से हम वेरिएबल ले सकते हैं, वैल्यू टू नाम से हम जो है वेरिएबल ले सकते हैं, और एक ले लेते हैं हम आंसर के नाम से, मतलब हम आंसर के रूप में, और ये ले लेते हैं हम इंटीजर टाइप का। ये डेटा टाइप होते हैं। इंटीजर क्या है, एक डेटा टाइप है। इंटीजर के बदले में फ्लोट भी हो सकता है, डबल हो सकता है, और इसके बाद लॉन्ग इंटीजर हो सकता है या स्ट्रिंग हो सकता है। ये सब जो है आपके डेटा टाइप है। ये जो जो ले रहे हैं हम डिम के बाद वो वेरिएबल है, और डिम है आपका कीवर्ड, तो कीवर्ड भी हो गया। इसके बाद आपके वेरिएबल होंगे जो अल्फ़ाबेट सिम्बॉल्स होते हैं, और ये हो गया आपका डाटा टाइप कि इन वेरिएबल में किस प्रकार का डाटा एंटर किया जाएगा, इंटीजर। अब हमने जो वैल्यू वन ली है उसमें हम ले लेते हैं क्या, टेक्स्ट बॉक्स वन की वैल्यू।
मतलब जो टेक्स्ट बॉक्स वन में इनपुट किया जाएगा वो कहाँ चला जाएगा, आपका वैल्यू वन में। और टेक्स्ट बॉक्स टू में जो इनपुट किया जाएगा वो कहाँ चला जाएगा, वैल्यू टू, वैल्यू टू नाम का जो वेरिएबल लिए उसमें चला जाना चाहिए। अभी दोनों वेरिएबल का जो डाटा हमने रखे हैं उसको हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, value one plus value two. तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिला वैल्यू वन और वैल्यू टू दोनों आंसर में चले गए, क्योंकि यहाँ देखिए हमने क्या लगाया, इक्वल का साइन यानी असाइनमेंट ऑपरेटर, और यहाँ प्लस मतलब ये भी ऑपरेटर है, तो ऑपरेटर भी समझ गया प्लस माइनस इंटू डिवाइड जो किसी काम को करता है। तो ये जो जिसको ऑपरेटर ऑपरेट करता है वो ऑपरेंड कहलाते हैं। तो ऑपरेटर और ऑपरेंड से मिलकर बनी जो कंप्लीट लाइन उसको बोल देंगे एक्सप्रेशन। तो आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ दिख गई, एक तो कीवर्ड जो प्रीडिफाइन होता है, वेरिएबल जो हम डिफाइन करते हैं जिसमें किसी वैल्यू को स्टोर करना है, किस टाइप की वैल्यू स्टोर की जाएगी वो कहलाता है डाटा टाइप, ये भी आपका एक प्रकार का कीवर्ड है। फिर ये आप देखोगे एक प्रकार की एक्सप्रेशन है, और इस एक्सप्रेशन से मिला के हम कंप्लीट रूप से क्या बनाते हैं, एक आपका क्या बनता है, एक प्रोग्राम बनता है। प्रोग्राम को ही हम बोल देते हैं, यहाँ पे देखिए हम लिख देते हैं टोटल इज़, और टोटल इसके बाद इक्वल लगाते और यहाँ लगाते एंड का निशान, दो स्ट्रिंग को जोड़ना एंड का निशान लगाया और आपने लिख देना आंसर, यानी कि जो आंसर आपने लिए हो जिसमें आपका कंप्लीट आंसर है वो लिख दिए। अब आपका ये कंप्लीट प्रोग्राम हो गया। जब हम इसको रन करेंगे तो आपको पहले बोलेगा कि इस टेक्स्ट बॉक्स में वैल्यू एंटर करो, मान लो हमने 25 एंटर करे, दूसरे टेक्स्ट बॉक्स में एंटर करो 26 कर दिए, और फिर बटन को ओके करो तो देखिए हमने ओके कर दिए। तो आप ध्यान से देखिए टोटल इस 51 आ गया। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे आपको जो है दोनों वेरिएबल का टोटल आ गया और हमने एक प्रोग्राम कंप्लीट रूप से बना लिए। तो उसी प्रोग्राम को हम बोल देते हैं स्टेटमेंट। और स्टेटमेंट में क्या क्या यूज़ हुआ है, कीवर्ड यूज़ हुआ है, डिम कीवर्ड है, ऑपरेटर यूज़ हुए, प्लस माइनस इंटू डिवाइड जो भी हो गया ऑपरेटर, वेरिएबल जिसमें वैल्यू स्टोर की जाती है, एक अल्फ़ाबेट सिंबॉलिक नाम होता है, कांस्टेंट स्थिर होता है, वेरिएबल जैसा ही होता है पर रन टाइम पे ही वैल्यू दे दी जाती है, एक्सप्रेशन आपका कंप्लीट लाइन होती है, और लिटरल वैल्यू का मतलब होता है जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं जो हमने ट्वेंटी स्टोर करे, जो रोहित स्टोर करे वो कहलाएगा आपका लिटरल्स, और जिसमें स्टोर करे वो कहलाएगा वेरिएबल। यानी कि हम ऐसा बोल सकते हैं वेरिएबल में जो वैल्यू स्टोर होती है उसे बोल देते हैं लिटरल्स। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे हम कांस्टेंट किसे बोलेंगे, कांस्टेंट के लिए डिम कीवर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ लगाया जाता है कॉन्स्ट। क्या लगाया जाता है, कॉन्स्ट। और वेरिएबल का नाम जैसे ही इसका नाम भी दे देते हैं, किस टाइप का है वो भी दे देते हैं, पर इक्वल लगा के वैल्यू देना बहुत ज़रूरी है डायरेक्टली, तभी वो कांस्टेंट कहलाएगा। चलिए आगे चलते हैं, कीवर्ड की लिस्ट आप देख लेना एक बार। वेरिएबल्स हमने देख लिए, देखिए वेरिएबल्स मतलब जो स्टोर होता है उसका सिंबॉलिक नाम क्या कहलाता है, वेरिएबल। इसके नामकरण के नियम होते हैं। वेरिएबल में काम कैसे करते हैं वो हमने ऑलरेडी देख लिए। कंप्लीट रूप से आपको स्टेप्स लिख देना है यहाँ पे वर्किंग विद वेरिएबल के साथ में। इसका एक जो है टाइप होता है। चलिए एक एग्जांपल के तौर पर समझाता हूँ। जैसे मान लो ये पब्लिक दिख रहा है, पब्लिक दिख रहा है और एक प्राइवेट, यहाँ पे देखिए यहाँ भी प्राइवेट है, तो जो dim A B C D या वैल्यू वन वैल्यू टू ली है वो क्या जो बटन टू उसमें यूज़ होगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये देखिए आप ध्यान से यहाँ प्राइवेट है, तो इसके अंदर जो भी वेरिएबल लिया जाएगा वो प्राइवेट वेरिएबल कहलाएगा। पर मान लो यही वेरिएबल मैं यहाँ ले लेता हूँ पर पब्लिक में, तो वो कौन सा वेरिएबल हो जाएगा? Public variable. इसी को बोल देते हैं हम लाइफ टाइम टाइप्स या वर्किंग एरिया या स्कोप ऑफ वेरिएबल। एग्जाम में आए तो आप इस हिसाब से लिख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब आपसे पूछ क्वेश्चन पूछा जाता है प्रिमिटिव डाटा टाइप या जो भी डाटा टाइप पूछा जाएगा आप लिख सकते हैं। इंटीजर टाइप के डाटा टाइप होते हैं जो आपके न्यूमेरिकल वैल्यू पे काम करते हैं, फ्लोटिंग टाइप के होते हैं जो दशमलव वाली न्यूमेरिकल वैल्यू पे काम करते हैं, डेसिमल टाइप के होते हैं ये भी दशमलव वाले होते हैं, बुलियन येस नो पे काम करते हैं, डेट टाइम के हिसाब से, स्ट्रिंग अल्फ़ाबेट्स पे काम करते हैं, ऑब्जेक्ट पिक्चर या अदर चीज़ों पे। तो इस प्रकार से आप डाटा टाइप के बारे में लिख सकते हैं, सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। एग्जाम में जरूर पूछा जाता है प्रिमिटिव डाटा टाइप या डाटा टाइप को समझाइए VB.Net के अंतर्गत। आगे देखिए टाइप कन्वर्जन, मान लो हमने वेरिएबल ली है किस प्रकार का, डबल टाइप का, और डबल में हम क्या स्टोर करते हैं, मान लो फिफ्टी दशमलव फिफ्टी, पर हमको उसको कन्वर्ट करना है इंटीजर में, तो हमने सीधे क्या करे भाई, डबल हमने इनपुट करा है, जो भी हमने इनपुट करा है वो कहाँ चला गया, डबल नाम के वेरिएबल में। फिर डबल को हमने कहाँ रख दिए, इंटीजर में, तो इसके अंदर जो दशमलव वाला पार्ट था वो हट जाएगा, तो हट जाएगा मतलब क्या हो जाएगा, इंटीजर बन जाएगा। तो आफ्टर कन्वर्जन अगर देखेंगे तो जो 50 पहले तो हमने प्रिंट कर लिए फिफ्टी दशमलव फिफ्टी, ये प्रिंट हो गया डी आई डबल में, पर जब इंटीजर को प्रिंट करेंगे तो वो ओनली 50 प्रिंट करेगा। अब 50 को 51 कब बनाएगा, जब ये 50 से ऊपर रहेगा, 50 रहेगा तब भी 51 बना देगा, नहीं तो नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो वेरिएबल कन्वर्जन इसको बोलते हैं, इम्प्लिसिट बोलते हैं। एक्सप्लिसिट में आपको यहाँ पे ये फंक्शन की जरूरत पड़ती है, तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना, डायरेक्ट ना भर के आप जो है यहाँ पे क्या करो, फंक्शन लगा दो और फंक्शन ब्रैकेट में लगता है, और उस ब्रैकेट में जिस वेरिएबल को बदलना उसका नाम लिख दो, जैसे डी को बदलना था तो आप डी लिख दो, बाकी चीज़ें सेम है। तो ये एक्सप्लिसिट कन्वर्जन कहलाता है। कांस्टेंट हमने ऑलरेडी देख लिए कि जब भी हम डिफाइन करते हैं तो डायरेक्टली कोई वैल्यू अगर स्टोर कर देते हैं इस वेरिएबल पे तो वो कहलाता है आपका कांस्टेंट। आगे चलते हैं हम यहाँ पे एरेस की बात करते हो तो एरे का मतलब क्या होता है, एरे का मतलब होता है कि जब आप वेरिएबल में काम करते हो तो एक वैल्यू के लिए एक वेरिएबल लेते हो, पर एक से अधिक वैल्यू के लिए आप एक से अधिक वेरिएबल ना लेके क्या ले लेते हो, एक एरे। तो मतलब एरे को हम क्या बोल सकते हैं, वेरिएबल का कलेक्शन। पर यहाँ देखिए इन वेरिएबल में कोई ना कोई डाटा स्टोर किया जाएगा, इंटीजर हो, फ्लोट हो, डबल हो। तो यहाँ हम ऐसा बोल सकते हैं कि एक एरे हम ले रहे हैं, मान लो हमने ए लिए, ए को हम दे देते हैं फाइव, तो यहाँ पे कितने एलिमेंट स्टोर होंगे, फाइव एलिमेंट, मतलब जीरो से लेकर फोर तक। तो जीरो से लेकर फोर तक जो भी स्टोर होंगे वो किस टाइप के होना चाहिए, इंटीजर। अगर वो स्ट्रिंग टाइप के है तो सारे स्ट्रिंग होना चाहिए, इंटीजर है तो सारे इंटीजर होना चाहिए। तो ऐसा हम बोल सकते हैं कि एक ही टाइप के वेरिएबल का कलेक्शन जो हम मल्टीपल वेरिएबल में काम करते हैं उसी को हम एक एरे के रूप में डिफाइन कर सकते हैं। तो एक से अधिक एलिमेंट के समूह को हम बोल देते हैं एरे, जिसमें इंडेक्सिंग जीरो से चालू होती है और अगर छः लिए हैं तो एक कम यानी पाँच तक चलेगी। तो ये बोल देते हैं एरे के इंडेक्स। ये कंप्लीट रूप से एरे के एलिमेंट होते हैं। तो एरे का एग्जाम्पल हम देख लेते हैं सीधे।
चलिए यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। एरे के एग्जांपल के लिए हम यहाँ पे क्या लेते हैं, एक टेक्स्ट लेते हैं लिस्ट बॉक्स। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट बॉक्स दिख रहा है आपको, ये देखिए लिस्ट बॉक्स। लिस्ट बॉक्स के बदले में हम यहाँ पे कॉम्बो बॉक्स भी ले सकते हैं। देखिए ये कॉम्बो बॉक्स दिख रहा है, तो ये कॉम्बो बॉक्स हो गया। कॉम्बो बॉक्स और लिस्ट बॉक्स की एक प्रॉपर्टी होती है जिसे बोल देते हैं आइटम्स। क्या बोल देते हैं, आइटम्स। तो यहाँ हम एक बटन लेते हैं, क्या ले लेते हैं, एक बटन। इस बटन में हम जब क्लिक करें तो सारे आइटम यहाँ स्टोर हो जाए जो भी आपने लिए हो। चलिए हम जो है इसका फॉन्ट बढ़ा लेते हैं। ये देखिए यहाँ से हम फॉन्ट बढ़ा लेते हैं, सिक्सटीन कर देते हैं, ठीक। तो यहाँ देखिए आपको जो भी देखने को मिलेगा, आप डबल क्लिक करो और ले लो क्या, डिम ए, और कितने एलिमेंट एलिमेंट लेना चाहते हैं, फाइव, और एज इंटीजर कर दो। हमने देखिए कुछ भी चेंजेस नहीं किए, जैसे वेरिएबल ले रहे थे वैसे लिए, सिर्फ आपने कोष्टक में क्या लगा है फाइव। तो आपको लिखना पड़ेगा ए, ए का आपको लिखना पड़ेगा इंडेक्सिंग कहाँ से चालू होगी, जीरो से, और ए का लिखना पड़ेगा मान लो आपने फिफ्टी लिख दिए। तो ऐसे ही आप जो है बहुत सारे यहाँ पे लिख सकते हैं। पर यहाँ पे चेंजेस क्या होगा, जो जीरो है उसके बदले में सेकंड एलिमेंट वन कहलाएगा, उसके बाद एलिमेंट टू कहलाएगा, उसके बाद एलिमेंट थ्री कहलाएगा, उसके बाद एलिमेंट फोर कहलाएगा। अभी फिफ्टी के बदले में चाहे फिफ्टी आप बदल सकते हैं, नहीं बदलना तो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ देखिए आपने ये डिक्लेयर किए थे, यहाँ आपने वैल्यू प्रोवाइड कर दी, मतलब इनिशियलाइज हो गया, और इनिशियलाइज होने के बाद इसको जो है आप फाइनल आउटपुट दे देंगे। तो लिस्ट बॉक्स की एक प्रॉपर्टी होती है list box one dot items, ठीक है, देखो दिख रहा है आपका आइटम्स, और इसकी एक मेथड होती है ऐड। तो मेथड आप ध्यान से रखे जाइए जितने भी हम उपयोग कर रहे हैं। अब यहाँ देखिए आपको ए जीरो प्रिंट कराना, ए वन प्रिंट कराना, A two, A three, A four. तो आपको ए जीरो अगर प्रिंट कराना तो पहली बार में ए जीरो प्रिंट करा दीजिए। देखिए यहाँ पे मैं रख देता हूँ क्या, ए जीरो, यहाँ रख देता हूँ मैं ए जीरो। उसके बाद आप जो है इसको कंप्लीट रूप से कॉपी कर लेते हैं। यहाँ देखिए ये पाँच हो गया। आप वैसे यहाँ पे बदल दीजिए, वन कर दीजिए, टू कर दीजिए, थ्री कर दीजिए और यहाँ पर कर दीजिए फोर। तो ये हो गया आपके टोटल पाँच। जब हम रन करेंगे, जब भी बटन वन पर क्लिक करें, बटन थ्री पर क्लिक करेंगे तो क्लिक इवेंट पे क्या रन होगा, एक एरे। तो रन करके देखते हैं। तो जब भी हम क्लिक करेंगे देखिए पांच एलिमेंट आ गए, देखिए यहाँ करके देख सकते हैं। इसी प्रकार हम कॉम्बो बॉक्स में कर देते तो कुछ नहीं करना, यहाँ लिस्ट बॉक्स की जगह क्या करोगे, यहाँ पर कर दोगे कॉम्बो बॉक्स। चलिए मैं यहाँ पे आपको यही एग्जाम्पल को कॉपी करता हूँ और कॉपी करके हम एक बटन लेते हैं, ठीक है, बटन लेते हैं कौन सी, यहाँ पे एक और बटन ले लेते हैं, इसको हम चाहे तो डुप्लीकेट कर लेते हैं और इस बटन में हम क्या प्रिंट कर देते हैं, ये देखिए बटन यहाँ पे जो है, एक मिनट, ये बटन ना लेके हम जो है इसका डुप्लीकेट कर लेते हैं। कॉपी कर लो पहले और यहाँ ले जाकर पेस्ट कर लो, ये फोर हो गई। और इस कोडिंग को ले जाकर हम क्या कर देते हैं, पेस्ट कर देते हैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ लिस्ट बॉक्स की जगह क्या करना है, कॉम्बो बॉक्स। क्या करना है, ये देखिए कॉम्बो बॉक्स आप कर सकते हैं। और कॉम्बो बॉक्स को हम जो है हर जगह पेस्ट कर देते हैं। भाई नीचे वाले में भी कॉम्बो बॉक्स करना है, इसके नीचे वाले में भी, इसके नीचे वाले में भी और इसके नीचे वाले में भी। तो आप ध्यान से देखिए, एक में लिए हमने कॉम्बो बॉक्स और एक में लिए है लिस्ट बॉक्स। तो जब रन करेंगे तो जब यहाँ क्लिक करेंगे तो लिस्ट बॉक्स में फिल होगा और कॉम्बो बॉक्स में क्लिक करेंगे तो देखिए कॉम्बो बॉक्स। कॉम्बो बॉक्स और लिस्ट बॉक्स में अंतर क्या है, यहाँ सिर्फ सेलेक्टेड आइटम दिखते हैं और यहाँ मल्टीपल आइटम, मल्टीपल आइटम को सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन यहाँ होता है। तो ये हो गए आपके क्या, कॉम्बो बॉक्स और लिस्ट बॉक्स। टेक्स्ट बॉक्स भी आप समझ गए इनपुट के लिए, लेवल आइडेंटिफाई करने के लिए, बटन आपका कमांड के लिए। साथ ही आपके बहुत सारे कंट्रोल और दिखते हैं दूसरे फॉर्म में, मैं आपको दिखाता हूँ। कंट्रोल की लिस्ट आपको दिखा देता हूँ सीधे सीधे। पहले तो हम जो है कुछ चीज़ें और पढ़ लेते हैं। एरे हो गई हमारी। एरे दो प्रकार की होती है। कभी कभी हम जो है सिंगल डायमेंशनल एरे उपयोग करते हैं जिसमें आपको सिंगल इस प्रकार से देखने को मिलता है, परंतु डबल डायमेंशनल में आपको कॉमा लगा के इस प्रकार देखने को मिलता है, यानी कि रो भी रहती है और कॉलम भी रहते हैं। तो इसे बोल देते हैं हम टू डायमेंशनल। मल्टी डायमेंशनल भी होती है, तो इनको आप ध्यान रख लीजिए, एग्जाम में आए तो आप बता सकते हैं। जैसे एरे नॉर्मल एलिमेंट की होती है वैसे ही बटन्स की भी एरे होती है, यानी कि कंट्रोल एरे जिन्हें बोलते हैं। तो एक बार में अगर हम 50 कंट्रोल की एरे बना लेते हैं तो एक बार क्लिक करने पे 50 कंट्रोल हमारे बन जाएंगे। जैसे कि कैलकुलेटर हमको बनाना तो हमको कंट्रोल एरे की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद डायनेमिक एरे भी होती है जो रन टाइम पे अपने साइज़ को बदल सकती है। कलेक्शंस होते हैं जो कि डेटा स्ट्रक्चर के रूप में होते हैं। एरे लिस्ट होती है, हैश टेबल है, स्टैक है, क्यू है, इनके बारे में आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना, एग्जाम में आए तो बन जाएगा। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो होता है सब रूटीन्स और एक होता है फंक्शन, तो दोनों में क्या अंतर है? दोनों ही बड़े प्रोग्राम को छोटे छोटे पार्ट में, यानी कि छोटा छोटा काम करने के लिए हम उनको डिफाइन कर देते हैं अलग से, उन्हें ही बोल देते हैं हम सब रूटीन्स या फंक्शन। पर दोनों में अंतर क्या है? सब रूटीन्स रिटर्न नहीं करती वैल्यू को और ये जो फंक्शन वैल्यू को रिटर्न करते हैं। तो चलिए एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पर हम यहाँ पे देखिए फॉर्म की सीक्वेंस चेंज करना रन करने के लिए, तो यहाँ पे जो है फॉर्म थ्री ऐड करते हैं पहले। ये देखिए ऐड विंडोज़ फॉर्म और फॉर्म थ्री ऐड करके हम जो है देखिए थ्री ऐड कर लिए। अब हमको रन क्या करना है, थ्री वाला। तो जैसे ही हम यहाँ पे जाएंगे माय प्रोजेक्ट में या फिर एग्जाम प्रैक्टिस में राइट क्लिक करेंगे। चलिए माय प्रोजेक्ट पर डबल क्लिक करो, ये देखिए एक एप्लीकेशन और यहीं आपको मिलेगा स्टार्टअप फॉर्म। हम कर लेते हैं थ्री और जब भी रन करेंगे तो थ्री ही रन होगा। इसे बोल देते हैं स्टार्टअप फॉर्म चेंज करना। फॉर्म की पोजीशन स्टार्ट में कैसे लाना है वो देख सकते हैं हम यहाँ पे। चलिए एक बटन लेते हैं। बटन की बात करें तो यहाँ पे देखिए बटन में हम क्या करते हैं, डबल क्लिक करके कोडिंग करते हैं, ठीक है। परंतु हम ऊपर ही चलते हैं और यहाँ डिफाइन करते हैं सब। क्या डिफाइन करते हैं, सब ऐड, ठीक। यहाँ पे हमने सब ऐड करके डिज़ाइन डिफाइन किए और जो प्लस वाला प्रोग्राम था वो मैं यहाँ लेकर आ जाता हूँ, ठीक। और प्लस वाला प्रोग्राम को थोड़ा सा चेंज करेंगे हम। चेंज क्या करेंगे, इनको हम वैल्यू दे देते हैं। जैसे मान लो इसको ट्वेंटी दे देते हैं और इसको दे देते हैं हम फोर्टी, ठीक। अब ये डायरेक्ट मैसेज प्रिंट करेगा, ना कि टेक्स्ट बॉक्स लेगा यहाँ पे। तो चलिए ये तो देखिए यहाँ पे ऐड सब लिए सब रूटीन्स पब्लिक भी हो सकती है, प्राइवेट भी हो सकती है। ऐड नाम से इसका नाम ले सकते हैं हम जो पहले से डिफाइन नहीं है, और एंड सबसे इसकी जो है एंडिंग होती है। अंदर हमको जो भी काम करना वो हमने ले लिए, और ये जो है ऐड नाम से बुलाया जाएगा तभी इसको जो है ये आंसर प्रिंट करेगा ये वाला, नहीं तो नहीं करेगा क्योंकि ऑटोमेटिक रन नहीं होती है। ये कहलाती सब रूटीन्स। तो यहाँ हम कर देंगे नॉर्मल सब, क्या कर देंगे सब, ये देखिए सॉरी सब नहीं करना है, ऐड नाम से बनाए, ऐड नाम से हमने बनाए तो ऐड हमने कर दिए। डायरेक्ट अगर हम ऐड नहीं करते, यहाँ पे ऐड नाम नहीं लिखते तो वो रन नहीं होती। रन करो, रन करेंगे, क्लिक करेंगे, देखिए आंसर आ गया। तो क्या है ये सब रूटीन्स। परंतु इसी के बदले में अगर हम यहाँ पे ले लेते हैं क्या, फंक्शन, तो यहाँ देखिए सब ना लेकर हम क्या ले लेते हैं, फंक्शन। क्या ले लेते हैं, फंक्शन, और फंक्शन को रख देते हैं मल्टी। ये देखिए मल्टी नाम से हमने फंक्शन रख दिया और फंक्शन हमारा जब तक कि रिटर्न नहीं लिखेंगे तब तक ये देखिए आपको ये जो है ऐसा मैसेज आएगा। और यहाँ पे हम क्या लिख देते हैं, अच्छा इनको मल्टीप्लाई कराना तो प्लस की जगह आप कर दो क्या, मल्टी। उसके बाद यहाँ लिख देते हैं हम क्या, ऐड ना लिखकर हम कर देते हैं मल्टी। क्या कर देते हैं, मल्टी। जब भी हम रन कराएंगे तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे मल्टीपल आ गया दोनों का। अब यहाँ पे हम जो है वैल्यू देना चाहते हैं, तो देखिए जो मल्टी ली है, मल्टी के अंदर हम जो है बाय वेल करके क्या ले लेते हैं, आर्गूमेंट। क्या ले लेते हैं, आर्गूमेंट, ए एस इंटीजर ये हमने लिए, और दूसरा हम ले लेते हैं बाय वेल। ये किसी भी फंक्शन के अंदर वेरिएबल लेने का एक तरीका होता है, बी एस इंटीजर ये हमने ले लिए, ठीक है। अब जो ए और बी है वो ए और बी का डाटा कहाँ जाएगा, वैल्यू वन में, ठीक है। और देखिए यहाँ पे हालांकि ए और बी में कुछ है क्या, नहीं, पर ए और बी में डाटा कब आएगा, यहाँ से। तो ए और बी में हम डाटा दे दो टेन ट्वेंटी और यहाँ दे दो टेन। तो देखिए हमने जब भी कॉल करे हैं, कॉल करते समय हमने क्या करे हैं, ट्वेंटी जो डाटा है वो इसके साथ में इनिशलाइज कर दिए, और जब भी इनिशलाइज होगा तो वो कहाँ चला जाएगा, ए और बी में, क्योंकि मल्टी के दो आर्गूमेंट है ए और बी, तो ये वाला फंक्शन ऑटोमेटिक हमारा कॉल हो जाएगा। तो देखिए ज़रा आंसर आता है कि नहीं। यहाँ देखिए हमने टेन और ट्वेंटी को जो करे इंटू तो टू हंड्रेड आ गया। इसके बाद और होते हैं जिसको हम रिटर्न करते हैं। मान लो ये मैसेज बॉक्स को हमने प्रिंट नहीं करे हैं, तो मैसेज बॉक्स को प्रिंट नहीं करने तो हम यहाँ लिख देंगे रिटर्न। क्या लिख देंगे, रिटर्न लिख देंगे। रिटर्न हमारा रह जाएगा आंसर। पर रिटर्न आंसर करेंगे तो यहाँ पे एक वेरिएबल और लेना पड़ेगा। क्या लेना पड़ेगा, डिम ए एस इंटीजर ये ले लिए, और ए बराबर हमने कर दिए क्या, यहाँ पे मल्टी को, मल्टी जो है उसको ऐड कर दिए यहाँ पे, और यहाँ एक मैसेज बॉक्स ले लो जो हमने वहाँ पे लिए थे, message box dot show, message box dot show कर दिए, और यहाँ पे ए को हम प्रिंट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, ए को प्रिंट। अब देखिए ज़रा इस प्रकार से हमारा जो है रिटर्न हो गया, तो 200 अभी भी आ गया, तो कोई दिक्कत नहीं, अलग अलग। अब देखिए रिटर्न कर दी हमने, तो रिटर्न से हमारा क्या हो गया, ये वार्निंग हट गई। तो रिटर्न फंक्शन मतलब वैल्यू को रिटर्न कर सकते हैं, सब रूटीन्स मतलब वैल्यू को रिटर्न नहीं कर सकते। करते जैसे ही है फंक्शन जैसे काम करता वैसे ही। तो आप यहाँ पे देख लीजिए सारी चीज़ें मैंने सीक्वेंस में ये लिख रखा हूँ। यहाँ पे सब रूटीन्स फंक्शन सिंपल होते हैं, आर्गूमेंट के साथ वाले होते हैं, रिटर्न वैल्यू के साथ होते हैं। अब होता है एक मैसेज बॉक्स, तो मैसेज बॉक्स हम ऑलरेडी देखते आ रहे हैं। देखिए मैसेज बॉक्स, इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ भी लेते हैं। तो एक विंडो होती है जो कि स्क्रीन पर मैसेज प्रिंट करने का काम करती है यूज़र की स्क्रीन पर, उसे बोल देते हैं मैसेज बॉक्स, ठीक है। जैसे हमको और ज़्यादा चीज़ें लिखना है तो वो भी हम लिख सकते हैं। इसके कोई आइकॉन और बटन होते हैं, तो आइकॉन आप देख लेना, क्रिटिकल आइकॉन होते हैं, क्वेश्चन, एक्सक्लेमेशन, इन्फॉर्मेशन। बटन के अंतर्गत भी देखें तो ओके कैंसिल होती है, ओके ओनली होती है, अबॉर्ट रिट्राई होती है। तो ये आप बटन भी देख लेना ताकि एग्जाम में आप लिख सको। इसके बाद एक और चीज़ होती है जो कहलाता है इनपुट बॉक्स। रन टाइम पे यूज़र से कुछ इनपुट लेना है तो उसके लिए होता है इनपुट बॉक्स, और लिखते क्या है इसके लिए, कुछ नहीं।
आपको एक वेरिएबल लेना है जहां इनपुट कराना चाह रहा है और इनपुट बॉक्स अंदर आपको वही मैसेज बॉक्स जैसी फैसिलिटी लिखना है। कैसा प्रिंट होगा, इस प्रकार से प्रिंट होगा और जहां आप जो भी लिखोगे वो जहां ले जाओगे वहां पे चला जाएगा। ये हो गया इनपुट बॉक्स, पढ़ लेना इसको। एक क्वेश्चन और होता है, कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट को विस्तार से समझाइए या फिर इफ स्टेटमेंट को विस्तार से समझाइए या लूपिंग स्टेटमेंट को। तो देखिए यहाँ पे कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट, फ्लो का मतलब क्या होता है, एक बहाव। जैसे हमने स्टार्ट करे कोई प्रोग्राम को, इनपुट लिए, दोनों को प्लस किए, सम में स्टोर करा दिए और डिस्प्ले करा दिए, स्टॉप हो गया। ये क्रम चला, यानी कि क्या चला, एक फ्लो। परंतु ये सीधे क्रम में रन ना होकर क्या हो, हमारी मर्जी से। तो हमारी मर्जी से हम अगर उनको नियंत्रित करना चाहते हैं तो उसी के लिए यूज़ क्या होती है, कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट। ठीक है, जैसे स्टार्ट करें, कोई कंडीशन लगाए हमने, कंडीशन अगर सही है तो आपका क्या हो, ये देखिए कंडीशन लगाए हमने, कंडीशन सही हो तो फिर से वो कोड वापस से घूमते जाए, रन होते जाए। अगर कंडीशन गलत है तो वो एंड हो जाए। तो ये है एक प्रकार का कंट्रोल, इसी को बोल देते हैं कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट। इसमें दो चीज़ें आ जाती है, एक तो आ जाती है कंडीशनल स्टेटमेंट, एक आ जाती है लूपिंग स्टेटमेंट। तो यहाँ पर हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे यहाँ पर, क्योंकि हमको जो है रिविज़न करना है कंप्लीट रूप से। तो यहाँ सिंपल इफ़ होती है, इफ़ एल्स होती है, नेस्टेड इफ़ होती है, लेडर स्टेटमेंट होती है, सेलेक्ट केस होती है। साथ ही लूपिंग में आप देखोगे तो फॉर लूप होता है, कंटिन्यू चलता है जो, वाइल लूप होता है, do while loop. तो देखिए यहाँ सबसे पहले हम इफ़ कंडीशन को समझते हैं। इफ़ कंडीशन क्या होती है, कंडीशन लगाए, कंडीशन सही है तो प्रिंट कर दे, गलत है तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सिंपल इफ़ है। तो हमने एक वेरिएबल लिए, वेरिएबल में क्या स्टोर करा है, टेन। ये प्रोग्राम हम बना सकते हैं। इसके बाद हमने ए छोटा है बराबर कब तक, जब तक कि टेन तक ना पहुंच जाए। तो मैसेज बॉक्स में क्या प्रिंट हो, वेरी गुड। तो ये वेरी गुड प्रिंट हो जाएगा। मतलब अगर बड़ा हो जाएगा, देखिए ए ए बड़ा बोल रहा है, ए बड़ा है या बराबर किसके, टेन के, तो सिंपल सी बात वेरी गुड, नहीं है तो कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ। तो ये हो जाएगा सिंपल इफ. इसी के बाद होता है इफ एल्स, मतलब सही के साथ साथ गलत कंडीशन भी। तो अगर कंडीशन सही है तो रन हो जाए, नहीं है तो भी गलत रन हो जाए। कैसे, अगर किसी की एज 18 दी हमने और 18 से बड़ा है बोल रहा वो एज या बराबर है तो यू कैन बोर्ड बोल दे, और अगर 18 से बड़ा नहीं है, छोटा है और बराबर भी नहीं है तो यू कैन नॉट बोर्ड बोल दे। ये हो जाएगा आपका इफ एल्स. ऐसी नेस्टेड इफ, मतलब एक कंडीशन सही है उसके अंदर एक और कंडीशन चेक करेगा, एक कंडीशन के अंदर दूसरी कंडीशन जब आ जाती है उसे बोल देते हैं नेस्टेड, यानी नेस्टिंग, इफ की नेस्टिंग को नेस्टेड इफ बोल देते हैं। आप देखिए यहाँ पे आपको कंट्री लिए हमने स्ट्रिंग और एक लिए एज, तो कंट्री में हमने इंडिया डायरेक्टली दे दिए, एज में भी हमने डायरेक्टली एटीन दे दिए। तो कंट्री अगर इंडिया है बराबर तो अंदर इफ़ में जाए कौन सा एज चेक कराए, एज बड़ी है बराबर एटीन के तो यू कैन बोर्ड बोल दे, नहीं तो इसका एल्स रन हो जाए, यू कैन नॉट बोर्ड बोल दे और एंड इफ़ हो जाए, ठीक है। परंतु अगर इंडिया ही नहीं है, यहाँ अलग कंट्री है, तो ए इफ़ रन ना होकर एल्स वाला रन होगा और ये कंडीशन रॉन्ग बोल देगा। तो इसे बोल देते हैं हम इफ़ के अंदर इफ़, यानी कि नेस्टेड इफ़. इसके बाद लेजर लेडर स्टेटमेंट देखने को मिलती है जो कि इफ़ की है, जिसमें आपको परसेंटेज अगर दिया है तो मल्टीपल कंडीशन देखने को मिलती है। जैसे आप देखिए यहाँ पे आपको देखने को क्या मिलेगा, परसेंट ली हमने डबल टाइप का, परसेंट में सिक्सटी एट कर दिए। अब हर बार परसेंट को चेक करा रहा है, तो पचहत्तर से बड़ा है बराबर तो ए ग्रेड, अगर पचहत्तर से छोटा है और साठ से बड़ा है तो सिंपल सी बात बी ग्रेड। ऐसे ही कंटिन्यू चेक कराते जाइए और हर बार चेक कराने को एलसिप में लिखा जाता है। ठीक है, ये सिंटेक्स हो गया। एग्जाम में सिंटेक्स भी लिखना होता है और आपको एग्जाम्पल भी लिखना होता है। इसके बाद आपको सेलेक्ट केस की बात होती है, तो सेलेक्ट केस में आपको देखने को मिलेगा क्या, जिसमें एलसिप जैसे ही काम होता है, लेडर स्टेटमेंट जैसे, जिसमें सेलेक्टर होता है। देखिए यहाँ पे आप दिखाता हूँ मैं, अल्फ़ाबेट दिए हमने जिसके अंतर्गत बी दे दिए और बी जो ए है उसको सेलेक्ट केस में रखे हमने क्या चेक करा है, अगर केस पहली बार चेक करा ए है तो बॉबल, दूसरी बार में ई आई ओ यू, अगर नहीं है तो लास्ट में क्या प्रिंट करेगा, कॉन्सोनेंट। इसी को बोल देते हैं हम सिलेक्ट केस या स्विच केस बोल सकते हैं। लूपिंग में तीन लूप आ जाते हैं, for loop, while loop, do while loop. तो फॉर लूप कैसे काम करता है, फॉर लूप सीधे काम करता है कि आपको वेरिएबल देना है, कंडीशन देना है, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट, स्टेटमेंट। ठीक है, जैसे आप यहाँ देखिए ए लिए हमने, ए को दे दिए डायरेक्ट टू दे दिए, और टू मतलब होता है टू से लेकर ट्वेंटी तक चलेगा और हर बार कितना गैप होगा, टू। तो ये लिस्ट बॉक्स में ऐड करते जाएगा, जैसे एरे हमने ऐड करे थे। इसके बाद आप देखोगे तो आपको वाइल लूप देखने को मिलेगा। इसमें डायरेक्ट ना देकर एक कंडीशन दे दी जाती है कि ए छोटा है कब तक, जब तक कि बीस तक ना पहुंच जाए या बराबर, और लिस्ट बॉक्स में प्रिंट होते जाए। हर बार लिस्ट बॉक्स में जो है जो वैल्यू है उसके टोटल होकर दो प्लस हो जाए, फिर घूम कर जाए, कब तक कंडीशन सही होगी तभी तक रन होगा, अन्यथा ये क्रॉस हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे आपको वाइल लूप, ये वाइल लूप नहीं है, do while loop है। एक होता है फॉर लूप, एक होता है वाइल लूप, एक होता है do while loop. Do while loop में देखिए क्या चेंजेस है। यहाँ जो कंडीशन लग रही थी ऊपर वो कंडीशन लास्ट में है और सीधे इसने प्रिंट कर दिया। तो क्या होगा यहाँ पे, गलती क्या होगी, अगर ट्वेंटी दे दिए तो ट्वेंटी भी प्रिंट कर देगा, फोर्टी दे दिए तो फोर्टी प्रिंट कर देगा, पर जाकर बाद में कंडीशन चेक करेगा तो स्टेटमेंट रन रन नहीं होगी, बाद में एक तो रन हो जाएगी, मतलब एक बार में रन होगी, दूसरी बार जो है ये फेल कर देगा, पर अगर सही है तो कंटिन्यू करते जाएगा। अब बात करते हैं किसकी, आपको देखने को मिलेगा थर्ड यूनिट में G U I programming with Windows form. तो विंडोज़ फॉर्म क्या है, मैं आपको एक स्क्रीन पे दिखाता हूँ। देखिए विंडोज़ फॉर्म, जहाँ पे आप सारे कंट्रोल का उपयोग करके एक एप्लीकेशन को डिज़ाइन कर सकते हैं। अब यहाँ मैं कुछ डेफिनेशन बता देता हूँ आपको, जैसे बटन हमने कंट्रोल किसके लिए यूज़ किए, क्लिक करने के लिए। उसके बाद चेक बॉक्स, चेक बॉक्स जो है कोई ऑप्शन के लिए लेते हैं, मल्टीपल सिलेक्शन के लिए। उसके बाद कॉम्बो बॉक्स हमने ले लिए मल्टीपल आइटम को स्टोर करने के लिए। डेट टाइम पिकर कैलेंडर के लिए लेते हैं। लेबल हमने ले लिए किसके लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए। लिंक लेबल कोई ईमेल लिंक, वेबसाइट लिंक के लिए लेते हैं। लिस्ट बॉक्स मल्टीपल आइटम के लिए। लिस्ट व्यू और ट्री व्यू आपके होते हैं डेटाबेस के लिए। हालांकि ट्री व्यू जो है यहीं पे स्ट्रक्चर दिखाने का काम करता है और लिस्ट व्यू जो है आपका डेटाबेस के आइटम्स को दिखाता है।
मास टेक्स्ट इंडेक्स आपके लिए काम का नहीं। मंथ कैलेंडर में आप कैलेंडर प्रदर्शित कर देते हैं इस प्रकार से, जैसे डेट एंड टाइम पिकर था। फिर आप देखोगे न्यूमेरिकल अप डाउन की बात करें तो जब कोई फॉर्म डिज़ाइन करते हैं तो न्यूमेरिकल अप डाउन यहाँ पे लिया जाता है। पिक्चर बॉक्स पिक्चर लाने के लिए लेते हैं। प्रॉपर्टी, इवेंट, मेथड आप पुरानी जो मैंने कॉमन बताया वही ध्यान रख सकते हैं। प्रोग्रेस बार कोई प्रोग्रेस दर्शाना है, डाउनलोड है, अपलोड है उसके लिए तो उसके लिए लेते हैं। रेडियो बटन जो है मल्टीपल आइटम, परंतु एक मल्टीपल ऑप्शन में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करवाना है, जैसे रिजल्ट प्रिंट कराना है या फिर आपको मेल फीमेल प्रिंट कराना है, उसके लिए लिया जाता है। उसके बाद होता है रिच टेक्स्ट बॉक्स, जो टेक्स्ट बॉक्स का बड़ा भाई होता है। Text box single line text लिखना या मल्टीपल लाइन उसके लिए होता है। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। इसकी एक प्रॉपर्टी होती है जिसे हम बोल देते हैं पास केयर। देखिए यहीं पे होती है पास केयर, यानी पासवर्ड के लिए आपको लेना पड़ता है, तो पासवर्ड में आप जो भी प्रिंट करोगे वो आपका प्रिंट यहाँ पे आएगा रन टाइम पे। इसके बाद आप देखिए आपको ट्री व्यू मैंने बता दिया। कंटेनर में आपको ध्यान रखना ग्रुप बॉक्स, जो विभिन्न प्रकार के कंट्रोल को अपने में कंट्रोल करके रखता है उसे बोल देते हैं ग्रुप बॉक्स। और एक होता है आपका पैनल। पैनल जो है ग्रुप बॉक्स जैसे ही होता है, पर इसमें देखिए ऊपर हेडिंग नहीं आ रही, ग्रुप बॉक्स में हेडिंग आती है। साथ ही आप देखोगे तो आपको मीनूज देखने को मिलेंगे। मीनू जो होता है आपका, जैसे ये मीनू दिख रहा है कि नहीं, ये मीनू बनाने के लिए जिस कंट्रोल का उपयोग किया जाता है उसे बोल देते हैं मीनू बार। ऐसे टाइप here में जा जाके आप मीनू बार बना सकते हैं। डिटेल वीडियो में आपने जो है विस्तार से इसको देख लिया होगा। अब राइट क्लिक जो आ रहा है हमारा, इस राइट क्लिक के लिए जो मीनू बनाते हैं उसे बोल देते हैं पॉपअप मीनू या फिर कॉन्टेक्स्ट मीनू। ये देखिए कॉन्टेक्स्ट मीनू दिख रहा, टूल बार दिख रहा है आपको यहाँ पे, टूल बार टूल स्ट्रिप से बनाया जाता है। नीचे स्टेटस बार दिख रहा है, स्टेटस स्ट्रिप से बनाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं हम और क्या है हमारे पास में। कंपोनेंट में आपको टाइमर वगैरह देखने को मिलेगा। टाइमर कंट्रोल किसके लिए यूज़ होता है, आपको अगर प्रोग्रेस बार को मेंटेन करना तो उसके लिए टाइमर कंट्रोल यूज़ होता है। अब आप देखिए जब आपको वो कोई फाइल ओपन करना होता है तो ऐसे आप ओपन करते हो तो डायलॉग बॉक्स आता है, आया है डायलॉग बॉक्स। ऐसे ही आपको अपने कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहा है उसके लिए अगर डायलॉग बॉक्स बनाना है तो उसके लिए यूज़ होते हैं प्रिंट का डायलॉग बॉक्स। जैसे आप देखिए इसको प्रिंट करना चाहते हो, हालांकि ये प्रिंट नहीं हो रहा है क्योंकि प्रोजेक्ट है, रिपोर्ट होगी तो प्रिंट हो जाएगी। तो ऐसे ही आप डायलॉग बॉक्स बनाना चाहते हैं तो प्रिंट डायलॉग बॉक्स आप ऐसे लाकर उसको शो करा सकते हैं। इसकी एक मेथड होती है show dialog, print dialog one dot show dialog. तो ये कंपोनेंट एरिया में यहाँ पे दिखाई देता है। ये हो गया आपके डायलॉग बॉक्स। ऐसे ही आपके और डायलॉग बॉक्स देखने को मिलते हैं, जैसे आपको कलर डायलॉग बॉक्स देखने को मिल जाता है, font dialog box, open file dialog box, save file dialog box. तो इनके बारे में आपको एग्जाम में आता है। ऐसे ही आप एग्जाम में एक और चीज़ पूछी जाती है, डेटा ग्रिड व्यू को समझाइए, डेटा सेट को समझाइए। तो डेटा ग्रिड व्यू क्या होता है, जब आप अपने कंप्यूटर में मतलब अपने प्रोजेक्ट में कोई डाटा दिखाना चाहते हो डेटा ग्रिड व्यू के माध्यम से, तो अपने प्रोजेक्ट में आप दिखा सकते हो। कैसे, अब देखिए आपको दो क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे। एक तो डायरेक्ट आप सॉल्यूशन सर्वर एक्सप्लोरर दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पे दिख रहा है, इस सर्वर एक्सप्लोरर के माध्यम से आप डेटा को ला सकते हो। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि सर्वर एक्सप्लोरर में डेटाबेस को कैसे शो करते हैं, तो आपको क्या करना है, सर्वर एक्सप्लोरर सबसे पहले शो होना चाहिए।
उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ देखिए डेटा कनेक्शन में जाना है, ऐड कनेक्शन में किस प्रकार का कनेक्शन चाहिए, एक्सेस का चाहिए, एसक्यूएल का चाहिए। अभी मुझे एक्सेस का करना है तो ओके कर दीजिए एक्सेस से। किस फाइल को लाना है ब्राउज कर दीजिए, कहाँ पे रखी है आपकी डेटाबेस फाइल, मान लो मेरे पास में डी में रखी है प्रैक्टिस के नाम से, ओपन कर दीजिए। देखिए लोकेशन आ गई। उसके बाद टेस्ट कर लीजिए, टेस्ट करोगे तो देखिए टेस्ट कनेक्शन आ गया, ओके कर दीजिए। अब आपको देखिए ये ऐड दिख गया यहाँ पे, सर्वर एक्सप्लोरर के माध्यम से आप डेटाबेस को कनेक्ट कर लिए हैं। दूसरा आपको डेटा ग्रिड व्यू के माध्यम से अगर क्या करना है, डिस्प्ले कराना है कोई डेटाबेस को, तो आप कुछ नहीं करना। इसके साइड में ही देखिए यहाँ पे एक बटन दी है जिसमें लिखा है चूज़ डेटा सोर्स, इसमें जाओगे देखिए नन लिखा है, ऐड प्रोजेक्ट डेटा सोर्स करोगे, यहीं पे डेटा सेट में जाओगे, नेक्स्ट करोगे, देखिए डेटा सेट जो कि रो और कॉलम के माध्यम से डेटा को स्टोर करता है, डिस्कनेक्टेड डेटा होता है आपका। नेक्स्ट प्रैक्टिस नाम से देखिए डेटा है ऑलरेडी, नहीं है तो आप वही ऑप्शन फिर से कर सकते हो जो हमने अभी सर्वर एक्सप्लोरर के लिए करे थे। फिर नेक्स्ट कर दीजिए, यस कर दीजिए, आपको कनेक्शन स्ट्रिंग दिख जाएगी। आपको टेबल लाना है, कौन सा टेबल लाना है, आपको मान लो स्टूडेंट टेबल लाना है तो आप स्टूडेंट टेबल को सेलेक्ट कर दीजिए और फिनिश कर दीजिए। देखिए यहाँ आईडी और नेम आ गया। जब हम इसको रन करेंगे, चलिए रन कर लेते हैं। रन करोगे तो जितने भी रिकॉर्ड आपके डेटा में होंगे, अभी क्या बता रहा है ये देखिए आपका 12.2 आपका प्रोवाइडर not registered दिखा रहा है। अब ये एरर क्यों आ रही है, चलिए मैं दिखाता हूँ आपको एरर क्यों आ रही है। आपको वहीं चलना है माय प्रोजेक्ट में, सॉल्यूशन एक्सप्लोरर के अंतर्गत आपको चलना कंपाइल में। यहाँ लिखा है एनी सी पी यू के नीचे प्रेफर 32 बिट, आपको इसको अनसेलेक्ट कर देना है। क्यों? क्योंकि आपको 64 बिट में भी अगर रन करना तो वो रन हो जाए। चलिए रन करो, रन करोगे तो देखिए ये फाइनली रन हो गया, तो वो एरर भी आपकी दूर हो गई। ये आपका डेटा ग्रिड व्यू में डेटा कैसे शो करते हैं वो आपको समझ में आ गया होगा। एक और क्वेश्चन आता है डेटा बाउंड कंट्रोल, या फिर आपको बोल दिया जाएगा टेक्स्ट बॉक्स या कॉम्बो बॉक्स में डेटा कैसे शो करते हैं, तो उसके लिए कुछ नहीं करना। आपको कॉम्बो बॉक्स दिख रहा है, ये देखिए कॉम्बो बॉक्स, यहाँ पे इस कॉम्बो बॉक्स को लाना है और इसमें आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको जो है ये जो लिखा है इसी में आप जो है डाटा लाना चाहते हो तो यहीं पे आपको डाटा सोर्स दिखता होगा। देखिए डाटा सोर्स, और डाटा सोर्स में जाओगे तो यहीं पे आपको क्या करना है, देखिए स्टूडेंट वाला जो लिखा है वही सेलेक्ट कर लो, ठीक, और आपका जो है डाटा सोर्स दिख जाएगा। पर आपको शुरुआत से लाना है तो आप ऐड प्रोजेक्ट करके वही सिस्टम पहले जैसा कर सकते हैं। और इसी बाइंडिंग सोर्स में से आप क्या लाना चाहते हो, आईडी लाना चाहते हैं या नेम, तो वो आपने कर लिए। जब हम रन करेंगे तो रन करके देखेंगे, देखिए सारे नाम इसमें भी आ गए। ये डेटा बाउंड कंट्रोल कहलाता है। तो आपको डेटा ग्रिड व्यू भी समझ में आ गया होगा और डेटा बाउंड कंट्रोल यानी कॉम्बो बॉक्स भी समझ में आ गया होगा। चलिए अब बात करते हैं किसकी, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। इतने कंट्रोल्स पे हमको काम करना है, सारे कंट्रोल्स की लिस्ट आपको ध्यान में रहना चाहिए ताकि एग्जाम में अगर आए तो आप इनको लिख पाओ। तो क्या चीज़ आती है एग्जाम में, नेम दे देते कंट्रोल के, उनके बारे में आपको डेफिनेशन लिखना है। पहली चीज़ डेफिनेशन आ जाती है, दूसरी चीज़ आ जाती है प्रॉपर्टीज़ लिखना, तीसरी चीज़ आ जाती है इवेंट के बारे में लिखो, तो चौथी चीज़ आ जाती है मेथड के बारे में। तो आपको डेफिनेशन हर चीज़ की पता होनी चाहिए।
प्रॉपर्टीज़ मैंने कॉमन बता दिया, इवेंट्स कॉमन बता दिया, मेथड्स कॉमन बता दिया। तो ये तीन चीज़ें तो आपको कॉमन सभी कंट्रोल के लिए याद रख लेना, बस नाम बदलना है। भाई स्क्रॉल बार पूछा है तो स्क्रॉल बार के लिए बता सकते हैं, स्क्रॉल बार होती क्या है उसको डिफाइन कर दो, प्रॉपर्टीज़ इवेंट मेथड उस पैटर्न में लिख दो। उसके बाद आपको विंडोज़ फॉर्म हमने ऑलरेडी देख लिए, विंडोज़ फॉर्म खुद हाइड होकर दूसरा फॉर्म शो हो जाता वो भी हमने देख लिए। अब एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, एक होता है एमडीआई, क्या होता है एमडीआई, और एक होता है आपका एचडीआई, क्या होता है एचडीआई। तो एमडीआई फॉर्म जो होता है जिसमें मेनू बार सारे कंट्रोल्स रहते हैं, जो अन्य सभी फॉर्म को कंट्रोल करता है, मतलब अन्य सभी फॉर्म जिस फॉर्म में सेलेक्टेड होते हैं या जिस फॉर्म से कंट्रोल होते हैं, जिस फॉर्म से हम नेविगेट कर सकते हैं, मेन फॉर्म कहते हैं, और मेन फॉर्म को ही एमडीआई मल्टीपल डॉक्यूमेंट इंटरफेस कहते हैं। और जो छोटे छोटे फॉर्म जो अलग फॉर्म पर्टिकुलर काम करने के लिए इससे कनेक्ट होते हैं वो कहलाते हैं एचडीआई, यानी कि सिंगल डॉक्यूमेंट इंटरफेस। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसके बाद आपको जो है देखिए वर्किंग ऑफ जो है फॉर्म देखने को मिलेगा। इसके बाद माउस इवेंट, कीबोर्ड इवेंट यहाँ पे दे दिया मैंने। टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल आप एक बार पढ़ लेना। प्रोजेक्ट को रन कैसे करें, टेक्स्ट बॉक्स के बाद रेडियो बटन है, रेडियो बटन के बाद list box, combo box already मैंने बता दिया आपको, प्रॉपर्टीज़, मेथड, इवेंट। इसके साथ आपको देखने मिलेगा जो पिक्चर बॉक्स है, पिक्चर बॉक्स के बाद स्क्रॉल बार क्या होती है, जो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल स्क्रॉलिंग के लिए यूज होती है, एच स्क्रॉल और we scroll. साथ ही आपको टाइमर है, टाइमर के बाद आप देखिए ट्री व्यू है, ट्री व्यू के बाद आपको मीनू स्ट्रिप, कॉन्टेक्स्ट स्ट्रिप और आपका टूल स्ट्रिप, ये भी आपने देख लिए एक बार। इसमें आप एक बार पढ़ लेना सरसरी नज़र से, सारी चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। डिटेल वीडियो में तो ये चीज़ें मैंने विस्तार से बताया हूँ, वो पाँच छः घंटे का वीडियो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, तो उसको आप देख लेना, टाइम मिलेगा तो, और अगर देख लिए तो बहुत अच्छी बात है। डॉट नेट में डायलॉग बॉक्स हमने देख लिए पाँच प्रकार के, ये डायलॉग बॉक्स के बारे में आप लिख देना यहाँ पर। डायग्राम बनाना ना भूले, और अगर प्रोग्राम है तो प्रोग्राम बनाना भी ना भूले। तो ये सारी चीज़ आपको देखने को यहाँ मिलेगी। मार्कशीट का प्रोग्राम, ये कैलकुलेटर का, सारी चीज़ मैंने बताया हूँ। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं उप्स के लेकर। उप्स क्या होता है? Object oriented programming. Object oriented programming हम ऐसे समझ सकते हैं कि जब हमको कोई काम बार बार करना होता है तो हम उसको एक डेफिनेशन के तौर पे एक स्ट्रक्चर उसका बना लेते हैं। तो सिंपल जो उसका स्ट्रक्चर होता है वो कहलाता है क्लास। जैसे हमको कार बनाना था बहुत सारी, तो इंजीनियर ने क्या करे, जो वैज्ञानिक लोग हैं जिन्होंने कार बनाया है उन्होंने एक स्ट्रक्चर तैयार करे, क्या कि उसके चार चक्के होंगे, सिंपल सी बात, स्टेयरिंग होगी, उसका प्राइस भी होगा, उसका कलर भी होगा, उसका मॉडल भी होगा, तो ये कॉमन चीज़ हो गई। पर जब उसको फाइनल यहाँ पे बेचा जाने लगा तो अलग-अलग ब्रांड बना दिया गया। कार तो सभी होती है पर कार का कलर अलग-अलग हो जाता, मतलब एक ही प्रकार की कार के चार कलर हो सकते हैं या एक ही कंपनी में अलग-अलग मॉडल हो सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जैसे आप देखोगे स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो के अलग-अलग मॉडल आते हैं, ठीक। तो ऐसे ही आप देख सकते कार तो है परंतु अलग-अलग मॉडल है। तो ऐसे ही जो मॉडल के नाम से सेपरेट अलग आती है उसे बोल देते हैं ऑब्जेक्ट। मतलब जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर को रन कराने के लिए या फाइनल उपयोग करने के लिए हमको ज़रूरत किसकी पड़ती है, ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो ऑब्जेक्ट हो गया आपका रन टाइम एंटिटी और क्लास हो गई आपकी फिक्स्ड, यानी जाने जहाँ स्ट्रक्चर है, और क्लास और ऑब्जेक्ट से बनी प्रोग्रामिंग को बोल देते हैं हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। इसके अलावा भी कुछ फीचर्स है इसके, जैसे आप देखोगे तो ऑब्जेक्ट के बाद इसके मिलेंगे डेटा एब्स्ट्रैक्शन और इनकैप्सुलेशन, इनहेरिटेंस देखने को मिलेगा, पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलेगा, डायनेमिक बाइंडिंग है, मैसेज पासिंग। चलिए एक बार देख लेते हैं। ऑब्जेक्ट हमने समझ गए, क्लास मतलब हो गया कि स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर को रन कराने के लिए हमने ऑब्जेक्ट लिए। ऐसे ही हमने बार बार काम कराने के लिए क्या लिए, विभिन्न प्रोग्राम को हमने कलेक्शन बना दिए और जो भी उपयोग करना है उसको बना दिए ऑब्जेक्ट। चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ पे डेटा एब्स्ट्रैक्शन का मतलब होता है क्लास में आपको इतनी सारी चीज़ें मिलती है, पर रन होने समय ये सारी चीज़ें आपकी क्या होती है, दिखाई नहीं देती, सिर्फ काम करती है। जैसे कार में देखोगे तो कार में आप स्टेयरिंग घुमाते हैं तो काम होता है, पर अंदर क्या मैकेनिज्म है ये आपको पता नहीं है। एटीएम में आप कार्ड डालते हो पैसे निकल जाते हैं पिन डालकर, क्या प्रोसेसिंग होती है अंदर पता नहीं, तो इसी को बोल देते हैं डेटा एब्स्ट्रैक्शन। और ये सब एक प्रकार से कंप्लीट रूप से एक ही जगह स्टोर रहती है क्लास के रूप में, इसी को बोल देते हैं इनकैप्सुलेशन। ये कहलाती विशेषता है किसकी, आपकी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड की। साथ ही आपको देखने को मिलेगा इनहेरिटेंस। एक क्लास के फीचर्स जो मेन क्लास है उसके फीचर्स दूसरी क्लास में लाए जाते हैं तो उसे बोल देते हैं इनहेरिटेंस। मतलब आपको ये मेन क्लास देखने को मिलेगी और ये सब क्लास यानी कि पेरेंट क्लास या चाइल्ड क्लास ऐसे बोल सकते हैं। जैसे माता पिता के जो गुण है वो बच्चों में आ जाते हैं, इसे बोल देते हैं इनहेरिटेंस। पूरे तो नहीं आते हैं, कुछ आते हैं, पूरे आ जाए तो ये बच्चा चाहे तो इनको निपटा देगा। तो ये बहुत हंसी वाली बात हो गई। यहाँ पर देखिए अगर ये क्लास के पूरे फीचर्स इसमें आ जाए तो इस क्लास की ज़रूरत ही नहीं, परंतु इस क्लास को मेन क्लास बना दिया गया, कुछ फीचर्स यहाँ पे ले लिए गए और दूसरे फीचर्स भी रख लिए गए, तो इसे बोल देते हैं इनहेरिटेंस। पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब होता है जैसे स्टेयरिंग बनाई गई, स्टेयरिंग बना ली गई, परंतु स्टेयरिंग का उपयोग जो है सेम है पर उसका उपयोग हर जगह हो सकता है, तो इसी को बोल देते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। ऐसे ही क्लास बना ली जाती हैं, क्लास का प्रयोग जो है अलग अलग प्रोग्राम में ऑब्जेक्ट के माध्यम से किया जा सकता है, इसी को बोल देते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। डायनेमिक बाइंडिंग पॉलीमॉर्फिज्म का ही एक प्रकार है जो रन टाइम होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो शेप बना है, शेप को ड्रॉ मेथड चला है, ड्रॉ से हम लाइन भी बना सकते हैं, ड्रॉ से हम ट्रायंगल भी बना सकते हैं, ड्रॉ से हम रेक्टेंगल और सर्कल, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बना सकते हैं। इसके बाद मैसेज पासिंग, जितने भी क्लास है क्लास के एक ऑब्जेक्ट बनाए जाते हैं, ऑब्जेक्ट के अंतर्गत अगर देखोगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में मैसेज ट्रांसफ़र, तो इसी को बोल देते हैं मैसेज पासिंग। इसके बाद आप देखिए क्लास बनाए हमने, क्लास के अंतर्गत एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे क्लास बनाए एनिमल, पब्लिक टाइप की है। पब्लिक जो है आपका क्लास मतलब हर जगह उपयोग होने वाली, यानी कि इसके अंदर जो पब्लिक ले रहे हैं हम, ये पब्लिक क्या है, इसको बोल देते हैं एक्सेस स्पेसिफायर। क्या बोल देते हैं, एक्सेस स्पेसिफायर। तो इसी के जैसे और भाई बंधु भी होते हैं, पब्लिक के बाद प्राइवेट होता है, फ्रेंड होता है, प्रोटेक्टेड होता है, फ्रेंड प्रोटेक्टेड होता है, ये सब जो है एक्सेस स्पेसिफायर है। यानी कि क्लास के जो ऑब्जेक्ट है उसको कहाँ कहाँ यूज़ किया जाएगा उसी को डिफाइन करते हैं कौन, एक्सेस स्पेसिफायर। तो अभी कौन सा है, पब्लिक। पब्लिक मतलब हर जगह यूज़ होंगे, ठीक है। तो क्लास बनाए हमने एनिमल, एनिमल में हमने क्या लिए, एक वेरिएबल लिए वैल्यू, और एक लिए हमने मेथड। देखिए मेथड यहाँ पे लिए है, सब प्रोसीजर बोल सकते हैं। तो ईटिंग नाम से एक लिए और एक लिए हमने स्लीपिंग नाम से, जिसमें मैसेज प्रिंट करा है।
अब देखिए ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं। ऑब्जेक्ट बनाते हैं डिम कीवर्ड से ही, एस करके हम डेटा टाइप ना लेकर क्लास का नाम लेते हैं, तो इसे बोल देते हैं हम क्या, ऑब्जेक्ट। अब इसको हम बोल देते हैं इनिशियलाइज करना, यानी कि न्यू कीवर्ड से हम ऑब्जेक्ट को सही में, जैसे मान लो किसी एम्प्लॉय की ज्वाइनिंग हो गई, ज्वाइनिंग होने के बाद जो है उसको एक प्रकार से ज्वाइनिंग तो नहीं, मतलब पहले होता है सिलेक्शन। क्या होता है, सिलेक्शन। सिलेक्शन के बाद उसकी ज्वाइनिंग होती है। ज्वाइनिंग हो गई मतलब उसको काम प्रदान कर दिया गया, काम प्रदान कर दिया गया तो काम करना शुरू, काम कर दिया मतलब इस प्रकार से पी डॉट ईटिंग, पी मतलब ऑब्जेक्ट जो कि एनिमल क्लास का ऑब्जेक्ट है, और पी डॉट ईटिंग मतलब ईटिंग एनिमल क्लास का एक मेथड है, सब प्रोसीजर। तो ईटिंग से ईटिंग प्रदर्शित हो जाएगा। ऐसे पी डॉट हम कर देंगे स्लीपिंग तो आ जाएंगे, सारी चीज़ें ऑब्जेक्ट के माध्यम से आ जाती है। सिर्फ सिंटैक्स आप देख सकते हैं, सिंटैक्स आपको एग्जाम में लिखने आएगा और उसके बाद एग्जाम्पल आएगा। ये चीज़ मैंने अभी समझा दिया हूँ आपको। इनहेरिटेंस हमने पढ़ लिए। इनहेरिटेंस एक क्लास के फीचर्स को दूसरी क्लास में लाया जाते हैं। एक्सेस स्पेसिफायर मैंने बताया पब्लिक टाइप का होता है, उसके बाद प्राइवेट टाइप का होता है, फ्रेंड होता है, प्रोटेक्टेड होता है, तो इनको आप पढ़ लेना, एग्जाम में पूछा जाएगा। ओवरलोडिंग और ओवरराइडिंग पढ़ लेना। ओवरलोडिंग मतलब एक ही जो क्लास है या एक ही फंक्शन के अंतर्गत अगर देखें वो अलग अलग काम कर रहा है एक से अधिक, तो उसे बोल देते हैं ओवरलोडिंग। और ओवरराइडिंग का मतलब होता है एक ही क्लास का दूसरे नाम से बना दिया जाता है, परंतु उसको पहचानने के लिए कुछ अलग नाम कर दिया जाता है। जैसे यहाँ देखिए वेरिएबल ए लिए और एक वेरिएबल बी लिए, पर दूसरे में ए ले लिए, बी ले लिए और सी, तो देखिए ये ओवरराइडिंग कहलाएगी। मतलब जब हम तीन वेरिएबल वाला फंक्शन को कॉल करेंगे तो ये वाला रन होगा, और दो वेरिएबल वाले फंक्शन को कॉल करेंगे तो ये वाला रन होगा। इसी को बोल देते हैं ओवरराइडिंग। ठीक, अब ओवरलोडिंग और ओवरराइडिंग में अंतर देख लेना ताकि एग्जाम में आए तो पूछ मतलब जो है आप लिख सके। एक और आता है प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में अंतर, तो ये भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद एक आता my base keyword, my base class, ये पूछा जाएगा तो इनहेरिटेंस के अंतर्गत इसका यूज़ किया जाता है माई बेस कीवर्ड और माई बेस क्लास का, तो ये भी आप यहाँ पे देख लेना एक बार, आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप लिख सकते हैं। एक क्वेश्चन पूछा जाता है O L E, object linking embedding. तो देखिए ये ओ एल ई का जो एग्जाम्पल है मैंने बहुत बार बताया, कोरल ड्रा में बताया था, मल्टीमीडिया में बताया था, आपको एम एस वर्ड में देखने को मिलता है ये। तो ये चीज़ें तो आपने पहले भी देख लिया होगा, उसी के बारे में आपको यहाँ पे लिखना है। अगर आपको एक्सेल सीट लाना तो एक्सेल सीट ला सकते हैं, बनी बनाई फाइल से लाना तो वो भी आप ला सकते हैं। अब कुछ है डेटाबेस प्रोग्रामिंग। डेटाबेस प्रोग्रामिंग में देखिए आपको मुख्य रूप से देखने को मिलता है कि आप जब एप्लीकेशन बनाते हो तो उसमें एक डेटाबेस की ज़रूरत पड़ती है। किसकी ज़रूरत पड़ती है? डी बी एम एस। तो देखिए जब आपको डेटाबेस को सेव कराना, मान लो ये आपने फॉर्म बनाया VB.Net में, इसमें जो भी डाटा आप सेव कराओगे कहीं ना कहीं ये डाटाबेस की ज़रूरत पड़ेगी, डाटाबेस। तो आपके फॉर्म और डाटाबेस के बीच में कोई ना कोई आ, क्या होता है, एक ब्रिज का काम करता है। तो ब्रिज का काम करता है ए डी ओ डॉट नेट। क्या करता है? A D O dot net. और ए डी ओ डॉट नेट के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है, जैसे ड्राइवर्स होते हैं, प्रोवाइडर होते हैं, तो ये सब चीज़ें डेटाबेस प्रोग्रामिंग में होती है। लोकल डेटाबेस भी हो सकता है और रिमोट डेटाबेस भी। तो देखिए यहाँ ड्राइवर आपका क्या काम करता है, आपका एप्लीकेशन से डेटाबेस में कनेक्टिविटी का काम करता है। ओ डी बी सी आपका रिमोट डेटाबेस के लिए उपयोग होता है, और आपके अंत यहाँ देखें तो ओ एल ई डी बी का उपयोग हम करते हैं।
जो प्रोवाइडर का काम करता है। डेटा सोर्स है, जो भी चीज़ें हैं उसको प्रोवाइड करने का काम कौन करेगा, O L E D B, object linking embedding database. ये हो गए आपके ड्राइवर वगैरह, ये हमने देख लिए। इसके बारे में आप एक बार देख लेना, A D O dot net active X database object model होता है जो कि कनेक्टेड होता है, पर A D O dot net आपका डिस्कनेक्टेड होता है, यानी कि डेटाबेस इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही उसको ओपन करके रखने की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ आप देखिए कुछ असेंबलीज होती है जो कि ओ एल ई डी बी के लिए O L E D B use होती है dot D L L, S Q L के लिए एस क्यू एल क्लाइंट यूज़ होती है और ओरेकल के लिए ओरेकल क्लाइंट उपयोग होती है। तो ये भी आप एक बार देख लेना ताकि एग्जाम में आप लिख सके। A D O dot net का आर्किटेक्चर आप देख लेना कि आपको कनेक्शन की ज़रूरत पड़ती है सबसे पहले डेटाबेस में काम करने के लिए। कुछ कमांड्स होती है जैसे कि जो डेटा अडाप्टर के अंतर्गत सेलेक्ट देखने के लिए, इंसर्ट करना तो इंसर्ट कमांड, अपडेट करना तो अपडेट कमांड, डिलीट करना तो डिलीट कमांड, ये चीज़ होती है। और डेटा सेट आपका जो भी टेबल होता है उसको एक्सएमएल फॉर्म में यहाँ देखिए रो कॉलम और जो कंटेंट होता है कांस्टेंट उसमें दिखाने का काम करता है, जैसे कि अभी हमने देखे थे। डेटा प्रोवाइडर हमने देख ली, एक बार पढ़ लेना। इसके बाद कमांड क्या होती है, कनेक्शन क्या होते हैं, डेटा अडाप्टर क्या होता है, डेटा रीडर एक बार आप पढ़ लेना ताकि आप जो है थोड़ा इसको लिख सके। डेटा सेट के बारे में आप लिख देना, रो और कॉलम के रूप में डेटा शो कराता है। सर्वर एक्सप्लोरर में डेटा कैसे शो करते हैं ये हमने देख लिए। इसके बाद देखिए हमने जो है जो आपका एडाप्टर, कमांड, एसक्यूएल, डीबी ये सब आप देख लेना। डेटा बाउंड कंट्रोल हमने देख लिए, यानी कि कॉम्बो बॉक्स में डेटा कैसे प्रदर्शित कराते, ये अभी हो गया हमारा। उसके बाद ये आप देख लेना, ये कोडिंग याद रखना चाहो तो, क्योंकि आप एग्जाम में अगर पूछा जाए कि डेटा ग्रिड व्यू में डेटा शो कराने के लिए कोडिंग लिखिए तो आप ये कोडिंग थोड़ा सा लिख सकते हैं। अब इसको डिटेल में इसलिए नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि समझाने का क्या फ़ायदा, हल्का रखा दिखाएंगे तब मज़ा आएगा। तो आप जो है कंप्लीट वीडियो देख लेना, वहाँ पर मैंने ये सारी चीज़ बताया हूँ। इसके अलावा आप देखिए यहाँ पर सेव डेटा के लिए अलग प्रोग्रामिंग है, ये अपडेट के लिए अलग देखने को मिलेगी। उसके बाद आपको डिलीट के लिए यहाँ पे अलग देखने को मिलेगी। तो इस प्रकार आपका जो कंप्लीट डॉट नेट का जो रिवीजन है, जिसके अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ध्यान में रखकर आपको जो है रिवीजन कराऊंगा, तो मैंने उसी के आसपास ये सारी चीज़ें घुमाया हूँ। उसके अलावा भी कुछ चीज़ें मैंने यहाँ बता दी हैं ताकि इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन आए तो आपसे ना छूटे। तो कम समय में मैंने ज़्यादा बूस्टर आपको दे दिया हूँ। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, नहीं भी हुई है तो आप डिटेल वीडियो ज़रूर देखें और पीडीएफ पढ़ना ना भूलें। इसके अलावा भी कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसका सॉल्यूशन अवश्य दूंगा जैसे ही टाइम मिलेगा तो, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कोई भी सजेशन हो, कोई भी डाउट हो तो उसके लिए कमेंट करो और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली इसी प्रकार की जितनी भी वीडियो है, प्रोग्रामिंग है, वेब डेवलपमेंट, कंप्यूटर से रिलेटेड जितनी भी वीडियो, वो आपको जो है आप उससे वंचित ना रहे। तो चैनल के पार्ट बन जाइए। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।